हाँ जी बच्चा लोग, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और बहुत अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। नहीं करी है शुरू तो भाई कर दीजिए, क्योंकि बात है आपके 10th class की, 10th class की यानी कि बोर्ड एग्जाम्स की, जहाँ पर पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। ठीक है, तो चलो फिर इस पढ़ाई के सफ़र को मिलके आसान बनाते हैं, आप और हम मिलके। तो मैं हूँ विजेता, आपकी बायोलॉजी टीचर, और आज हम यहाँ पे बात करेंगे अपने एक नए और इंटरेस्टिंग से चैप्टर के बारे में, जिसके बारे में बहुत सारे कंसेप्ट हैं। कैसे कंसेप्ट है कि भाई मैम ये सवाल समझ में नहीं आया है, ये समझ में नहीं आया है, या जिसने आपको समझाने की कोशिश करी है वो आपको नहीं समझा पाया है, या जिसने समझा दिया है आप उससे समझ नहीं पाए हो। इस तरीके के बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमारे दिमाग में चलती है कि हाँ ये चैप्टर ऐसा है, हमको समझ में नहीं आया है या हम समझना नहीं चाहते हैं। तो इन सभी चीज़ों को क्या करना है भाई, अपने दिमाग से बहुत दूर भेजना है, क्योंकि भाई ये सारी चीज़ें क्या हैं, हम ह्यूमन बींग्स, हम इंसानों के साथ रिलेटेड है। तो यहाँ पर भाई इन चीज़ों को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। साथ ही साथ ये हमारे एनवायरनमेंट के साथ भी जुड़ी हुई हैं, क्योंकि भाई जब हम बात किसकी कर रहे हैं, जनन की कर रहे हैं, तो पौधों में और मनुष्य में, जीवों में, जितने भी जीव हैं सब में होता है, और सबके बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चलो फिर इस पढ़ाई को हम आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं सबसे पहले जनन के बारे में। ठीक है ना, कि भाई सबसे पहले जनन क्या होता है, सवाल आता है। तो जब हम जनन की बात करते हैं तो मैं जनन को क्या कहूंगी भाई, रिप्रोडक्शन। ठीक है, तो अगर रिप्रोडक्शन में यहाँ पर शब्द यूज कर रही हूँ तो मैं कहती हूँ कि ये दो शब्दों से मिलके बना हुआ है, री प्लस प्रोडक्शन से। ठीक है, यहाँ पर ये दो शब्द आते हैं, री प्लस प्रोडक्शन। री को मैं क्या कहूंगी, इसको मैं कहूंगी दोबारा बोलूंगी, ठीक है, या बार बार बोलूंगी, या फिर अगर इंग्लिश में कहूं तो अगेन। ठीक, तो ये हो गया आपका री। पर अगर प्रोडक्शन की बात करती हूँ तो हम कहते हैं ना कि अच्छा ये कौन सा, अगर मूवीज की बात कर लेते हैं तो धर्मा प्रोडक्शन हो गया, यशराज प्रोडक्शन हो गया, ठीक है, इस तरह के प्रोडक्शन होते हैं। तो प्रोडक्शन क्या है, मतलब जो कुछ कोई बना रहा है, जो बनाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, कोई चीज बनाने वाली चीज, कि यहाँ पे चीजें क्या होंगी, बनेंगी। बनाना खाने वाला बनाना नहीं है, ठीक है, बनाना आ गया यहाँ पे, सपोज करो बनाना आ गया, या फिर उत्पन्न करना कह सकते हैं, है ना, या फिर प्रोड्यूस करना। ठीक है, तो ये तीनों चीजें यहाँ पे आ जाएंगी। तो इन सब चीजों को मिला के बेसिकली हम क्या कह सकते हैं कि अपने जैसी ही चीज को, ठीक है, तो हम क्या कहेंगे यहाँ पर कि किसी भी जीव, चाहे वो कोई सा भी हो, अपने जैसे ही, अपने जैसी बनाना, बिल्कुल ठीक है, क्या कहलाएगा आपका? जनन। ठीक है, यानी कि जनन मतलब यानी कि प्रोड्यूस करना। ठीक है, चलो इतनी बात सब बच्चों को क्लियर कि बेसिकली जनन क्या होता है, यहाँ पर समझ में आ गया है कि भाई अपने जैसी ही चीज़ों को बार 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 लगातार क्या करना, उत्पन्न करना, ये हो गया आपका रिप्रोडक्शन। चलो आगे बढ़ जाते हैं। ओके, तो यहाँ पर आते हैं कि ठीक है, अब जब हम यहाँ पे जनन की बात कर रहे हैं तो जब जनन होगी तो जनन शब्द जो है, ये जो जनन शब्द है, ठीक है, ये किसके साथ रिलेटेड होता है? विभिन्नता के साथ। ठीक है, विभिन्नता के साथ रिलेट करता है। ये कैसे रिलेट करता है? ये विभिन्नता के साथ कैसे रिलेट करता है कि भाई मैंने कहा कि कहीं जनन हुआ, ठीक है, मैंने कहा कहीं जनन हुआ, अब जनन हुआ तो अगर कोई बच्चा पैदा होता है, अगर कोई बच्चा क्या हो रहा है, पैदा हो रहा है, तो वो गुणों में क्या होगा, अपने माँ बाप के जैसा होगा। ठीक है, लेकिन क्या वो डिट्टो अपने माँ बाप की तरह होगा? अगर हम अपनी बात करते हैं तो हाँ, हम ये कह सकते हैं कि हम अपने माँ बाप के साथ रिजेंबल करते हैं, उनकी तरह दिखाई देते हैं, लेकिन कुछ गुण मैच करेंगे, लेकिन हम बिल्कुल डिट्टो मतलब बिल्कुल एक जैसे तो नहीं होंगे, अलग होंगे, है ना, होंगे। ठीक है, तो उससे क्या आ जाती है, उससे विभिन्नता आ जाती है, यानी कि कहीं ना कहीं हम लोग क्या है, मिसमैच हो रहे हैं, बिल्कुल मैच नहीं हो रहे हैं। वहीं अगर हम पौधों की बात करते हैं तो भाई पौधों की अगर हम बात करते हैं, है ना, यानी कि हम अगर किसी पादप की बात करते हैं तो मैंने कहा सपोज करो कोई आम का पेड़ है, ठीक है, मैंने कहा सपोज करो कोई आम का पेड़ है, ठीक है, अगर इस आम के पेड़ से सेम आम का पेड़ अगर मैं बनाना चाहूँ तो सेम ही बन सकता है, लेकिन अगर इस आम के पेड़ का जो बीज है, है ना, इसका जो बीज है, इस बीज को मैं क्या करूं, मॉडिफाइड कर दूं कोई टेक्नोलॉजी लगा के, ठीक है, आजकल मॉडिफाइड भी तो आते हैं ना, है ना, जेनेटिकली मॉडिफाइड जो होते हैं, ठीक है, तो अगर इसको हम मॉडिफाई कर देते हैं तो ये क्या होगा, हम कहते हैं ना कि हाँ ये क्या है, हाइब्रिड आम है, है ना, हम क्या बोलेंगे कि हाइब्रिड, है ना, हाइब्रिड हम फूल के बारे में भी सुनते हैं कि हाइब्रिड फूल भी होते हैं, ठीक है, और हाइब्रिड क्या है, जानवर भी होते हैं, ठीक है ना, तो ये सब क्या होते हैं, टेक्नोलॉजी के थ्रू हाइब्रिड हो जाते हैं, यानी कि इनमें कुछ ना कुछ स्पेशल चीजें आ जाती हैं जिसकी वजह से क्या है, भिन्नता आ जाती है पुराने वालों से, है ना, ठीक है। अब ये हाइब्रिड तो हमारे चावल भी होते हैं, गेहूं भी होते हैं, बहुत सारी चीजें होती हैं हाइब्रिड, है ना। तो इससे क्या आती है, भिन्नता आती है, एक से दूसरे में कुछ ना कुछ अलग चीजें, कुछ स्पेशल चीजें आ जाती हैं जब हम हाइब्रिड की बात करते हैं। अगर आप लोग ऑनलाइन शॉपिंग करते होगे तो आप देखते होगे वहां पे अगर टमाटर होगा, वहां पे एक क्या होगा, लोकल टमाटर होता है, एक क्या होता है, हाइब्रिड टमाटर होता है, एक क्या होता है, ऑर्गेनिक <laughs> ऑर्गेनिक टमाटर होता है, ठीक है। तो इस तरीके के तरीके से टमाटर आते हैं, है ना। हाइब्रिड भी आ गया, लोकल भी आ गया और ऑर्गेनिक भी आ गया, है ना, इसीलिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, इन सब चीजों से क्या आ रही है, भिन्नता आ रही है मनुष्य में। और अगर हम किसी भी चीज से बात करें तो इनमें क्या है, इनमें डीएनए पाया जाता है, उसी डीएनए की वजह से क्या होती है, भिन्नता आती है, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब क्या है, यदि विभिन्नता का महत्व, कि भाई विभिन्नता तो हमने पढ़ ली कि भाई विभिन्नता आ गई, लेकिन इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, इसका महत्व क्या है, अगर हम बात करते हैं तो बात ये है यहाँ पर कि यदि एक समिष्ट अपने निकित यानी कि जो परितंत्र के अनुकूल है, परंतु निकेत में कुछ अग्र परिवर्तन, कैसे परिवर्तन, कि भाई ताप, जल स्तर में परिवर्तन आदि आने पर समिष्ट का पूर्ण विनाश संभव है। परंतु यदि समिष्ट में कुछ जीवों में कुछ विभिन्नता होगी तो उनके जीने की कुछ संभावनाएं रहेंगी। मतलब ये है कि सपोज करो कोई एक क्या है, परिवार है, है ना, ये एक क्या है, परिवार है। इस परिवार में ना कोई बीमारी चल रही है, ठीक है, इसमें कोई बीमारी चल रही है कि भाई ठीक है, माँ से क्या बोलते हैं, माँ से बच्चों में हो गई, बच्चों से उनके बच्चों में हो गई, बच्चों से उनके बच्चों में हो गई। अगर इस तरीके से वो एक ही तरीके से चलते रहेंगे तो क्या होगा कि भाई वो चलती रहेगी, चलती रहेगी, चलती रहेगी। लेकिन अगर सपोज करो कि वो जो वहां पे कंटिन्यूअसली कोई बीमारी चल रही थी वहां की जो उनके परिवार में थी, तो अगर वहां से किसी एक मनुष्य को बाहर से लाके डाल दिया जाए, है ना, और उनका क्या कराया जाए, उनका संलयन कराया जाए, ठीक है, तो उससे क्या होगा कि भाई जो उनकी संतति पैदा होगी उसमें क्या होगा, कुछ विभिन्नता आएगी, ठीक है। यानी कि जो बीमारी एक जगह से चलती हुई आ रही थी तो वो क्या हो जाएगी, वहां पर उस कारण की वजह से वहां पे कट हो जाएगी। बिल्कुल ये नहीं कह सकते कि बिल्कुल कट हो जाएगी, लेकिन हाँ कि कुछ संभावनाएं होंगी कि अच्छा यहाँ ये बीमारी चलती हुई आ रही थी तो कोई दूसरे जो है गुण वाला इंसान वहां आ जाए तो हम कह सकते हैं कि कुछ संभावनाएं बढ़ जाएंगी कि वो बीमारी वहां से हट जाए, आगे ना जाए, ठीक है। ये सारी चीजें क्या है, आप अपनी अगली क्लासेस में, मतलब अपनी हायर क्लासेस में जाके समझोगे, है ना। चलो आगे बढ़ जाते हैं। तो अंतः विभिन्नताएं स्पीशीज की उत्तरजीविता को लंबे समय तक बनाए रखने में उपयोगी है। विभिन्नता जैव विकास का आधार होती है। विकास तभी होगा जब चीजें बदलेंगी, ठीक। चलो इसको हम आगे बढ़ा देते हैं। अब क्या आगे बढ़ाते हैं कि भाई जीव जनन क्यों करते हैं। जब हम जीवों की बात कर रहे हैं, ठीक है, जब हम जीवों की बात कर रहे हैं, हमने जनन के बारे में बहुत सारी बात कर ली है, तो भाई यहाँ पर हम क्या कह रहे हैं कि जीव जनन क्यों करते हैं। कुछ ना कुछ स्पेशल चीजें होंगी, कुछ ना कुछ स्पेशल बात होगी जिसकी वजह से जनन हो रहा है। तो यहाँ जब मैंने बोला कि जीव जनन क्यों करते हैं, भाई ऐसी क्या चीज है, जरूरी है जनन करो? बताओ, जरूरी है कि हम जनन करें? हाँ भाई, बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। ठीक है, अगर जनन नहीं करेगा जीव तो ये जो स्पीशीज है, कोई से भी मान लो, चाहे वो मनुष्य है, जानवर है, पादप है, कोई भी है, वो वहीं की वहीं क्या हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी, उसका जो अस्तित्व है वो वहीं के वहीं खत्म हो जाएगा। ठीक है, इसीलिए जनन जरूरी होता है। तो इसको हम क्या लिखें, क्यों जरूरी है? तो अगर मैं कहूँ कि जीव जनन क्यों करते हैं, तो यहाँ पर आप क्या कहोगे कि भैया जो जीवन की कड़ी है, है ना, जीवन की कड़ी को बनाए रखने के लिए तथा करोड़ों वर्षों से प्राप्त हुई आनुवंशिक सामग्री। क्या है हमारी आनुवंशिक सामग्री? डीएनए। ठीक है, जिसको हम जेनेटिक मटेरियल बोलते हैं। आनुवंशिक सामग्री क्या है? जेनेटिक मटेरियल, जो कौन है हमारा? डीएनए। ठीक है, ये जो डीएनए है इसको क्या करना है, आगे की पीढ़ी यानी कि जो जनरेशन है, है ना, आगे की पीढ़ियों में क्या करना है, भेजने के लिए, भेजने के लिए। ठीक है, तो भाई जीव जनन क्यों करते हैं? इसलिए करते हैं कि भाई अगर जनन नहीं होगा तो वो जो कोई भी स्पीशीज है, कोई भी प्रजाति है, वहीं की वहीं खत्म हो जाएगी, उसका अस्तित्व ही नहीं रहेगा। इसी वजह से कि भाई जीवन की जो कड़ी है, ठीक है, हम लोग क्या है, एक दूसरे से कहीं ना कहीं जुड़े हुए हैं क्योंकि हम मनुष्य हैं। ठीक है, तो वो जो जीवन की कड़ी है उसको बनाए रखने के लिए, उसके साथ साथ जो करोड़ों वर्षों से प्राप्त हुई आनुवंशिक सामग्री, यानी कि करोड़ों वर्ष पहले जो हमको ये आनुवंशिक सामग्री प्राप्त हुई थी, यानी कि हमारा जो डीएनए है उसको क्या करना है, आगे की पीढ़ियों में भेजने के लिए जीवों में जनन बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक है, इतनी बात आप सबको क्लियर हो गई है? बताइए जल्दी से, इतनी बात सबको क्लियर हो गई है? हाँ, चलो फिर इसको हम आगे बढ़ाते हैं, है ना, आगे बढ़ते हैं और क्या बात करते हैं भाई, जनन के बारे में, जिसके बारे में हम बहुत सारी बात कर चुके हैं, जिसके बारे में हम बहुत सारी बात ऑलरेडी कर चुके हैं कि भाई जनन यानी कि क्या है, रिप्रोडक्शन। ठीक है, सबसे पहले ही हमने इसके बारे में बात करी थी कि रिप्रोडक्शन। तो मैंने क्या बता दिया था कि ये दो शब्दों से मिलके बना हुआ है, ठीक है, दो शब्दों से मिलके बना है, मैंने कहा था री और प्रोडक्शन। ठीक है, री और प्रोडक्शन ये कहा था मैंने, यही कहा था, है ना। चलो फिर रिप्रोडक्शन का मतलब हमने समझा था कि अपने जैसी ही चीजों को बार बार दोबारा अगेन एंड अगेन बनाना, क्या है ये? रिप्रोडक्शन कहलाता है, जनन कहलाता है। चलो इतना हम समझ गए हैं। अब यहाँ पर जब हम जनन की बात कर रहे हैं, है ना, तो जनन में यहाँ पर क्या है, ये जो है वो जीवों का मुख्य लक्षण होता है। सबसे पहली चीज ये क्या है, ये क्या है? जीवों का मुख्य लक्षण होता है। क्या है ये? जीवों का मुख्य लक्षण होता है। ठीक है, ठीक है, पहली चीज ये हो गई। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पर क्या हो रहा है, जनन करने से, है ना, जनन करने से यहाँ क्या हो रही है, संख्या में वृद्धि हो रही है। संख्या में क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है जनन की वजह से। ओके, ठीक है, मान लेते हैं। अब हम ये भी कह सकते हैं कि भाई ये वो प्रोसेस है जिसके द्वारा क्या है, सजीव अपने जैसा ही जीव क्या कर रहे हैं, उत्पन्न कर रहे हैं, या ये वो प्रक्रिया है जहां पर क्या हो रहा है, कोई भी जो जीव है वो क्या काम कर रहा है, अपने जैसे को उत्पन्न कर रहा है या पैदा कर रहा है, ठीक है। और क्या कर रहा है, जो पृथ्वी पर जीवन की निरंतरता है उसको बना रहा है। क्या कर रहा है, पृथ्वी पर जीवन की जो निरंतरता है उसको क्या कर रहा है, बना रहा है। और जिसकी वजह से क्या होता है, जिसकी वजह से ये जो जीव हैं इनका जो अस्तित्व है, इनका जो अस्तित्व है, ठीक है, धरती पर वो क्या है, बना रहे, ठीक है, या बना रहेगा, ये भी कह सकते हैं। यहाँ पर जनन के बारे में ये सारी चीजें हैं जो छोटी छोटी सी चीजें हैं, आपको इनको याद रखनी है, बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं रखना है इनके साथ, ठीक है। इतनी बात सब बच्चों को क्लियर हो गई है, है ना। चलो फटाफट से क्या है, थम्स अप दिखा दो ताकि मेरे को समझ में आ जाए कि आप लोगों को ये चीजें समझ में आ गई हैं। तो मैं इसको आगे बढ़ाने का काम करती हूँ, ठीक है। इसको मैं क्या करती हूँ, आगे बढ़ाने का काम करती हूँ। जल्दी से बता दीजिए, जल्दी से, जल्दी जल्दी जल्दी। चलो बढ़िया, आगे बढ़ जाते हैं। अगर मैं इसकी डेफिनेशन लिखने को कहूँ तो डेफिनेशन में आप क्या लिखोगे जनन के बारे में? जनन के बारे में डेफिनेशन में क्या लिखोगे आप? आप लिखेंगे भाई कि ये वो प्रक्रिया है, ये वो प्रक्रिया है जहां पर क्या होता है, या फिर जिसके द्वारा जिसके द्वारा क्या हो रहा है, हाँ, जो सजीव है, जिसके द्वारा सजीव अपने जैसे नए जीव को, ठीक है, अपने जैसे नए जीव को उत्पन्न करते हैं। पहली चीज तो आप डेफिनेशन में ये लिखोगे कि भाई ये वो प्रक्रिया है जिसके द्वारा सजीव अपने जैसे नए जीव को उत्पन्न करते हैं। फिर क्या लिखोगे यहाँ पर, दूसरी चीज आप ये लिखोगे यहाँ पर कि इससे क्या होता है। दूसरी चीज लिखोगे कि जिसकी वजह से क्या हो रहा है, पृथ्वी पर जीवन की निरंतरता को बनाए रखते हैं, ठीक है, बनाए रखते हैं, ठीक है। दूसरी चीज आप यहाँ पर ये डालोगे। फिर यहाँ पर तीसरी चीज क्या आ जाएगी कि भाई ये क्या काम कर रहा है, ये जीवों का अस्तित्व बनाए रखने का काम करता है। जनन क्या करता है, ये जीवों का अस्तित्व बनाए रखने का काम करता है, ठीक है। तो ये सारी के सारी चीजें आपको क्लियर हो गई हैं जब हम बात जनन या रिप्रोडक्शन की करते हैं, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ से समझिए, ठीक, और थोड़ा सा यहाँ से समझिए, दोनों को पूरा समझना है, कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं रखना है। आई बात समझ में? चलो बढ़िया है, आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। चलो फिर, है ना, यहाँ तक सबको समझ में आ गया है ना, आगे बढ़ जाते हैं। क्या बात करेंगे अब हम बात क्या करेंगे, इसको आगे बढ़ते हैं। यहाँ तक पहले बताओ सबको क्लियर हो गया है, कोई डाउट किसी को नहीं है ना? Very good. चलो अब बात करते हैं हम जनन के प्रकार के बारे में, ठीक है। तो हम सबको पता है कि जनन जो है दो प्रकार से होता है, इसके दो प्रकार होते हैं, ठीक है। क्या है, दो प्रकार हैं, है ना, यानी कि दो टाइप्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। कौन कौन से हैं? पहला क्या आ जाता है आपका, पहला आ जाता है अलैंगिक जनन, ठीक है। और दूसरा क्या आ जाता है आपका, पहला क्या आ गया आपका अलैंगिक जनन, और दूसरा क्या आ जाता है आपका लैंगिक जनन, ठीक है। दो तरीके के हो गए ये, अलैंगिक और लैंगिक। अब ये जो अलैंगिक जनन है, ये जो अलैंगिक जनन है, इसको हम क्या बोलते हैं, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बोलते हैं इसको हम। क्या बोला हमने इसको, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है। दूसरे को क्या बोला हमने, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। क्या बोला हमने इसको, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है। तो दो तरीके के ये क्या है हमारे, रिप्रोडक्शन है, यानी कि जनन है हमारे। चलो मान लेते हैं। अब यहाँ पर बात आती है अलैंगिक, ठीक है। क्या बात आ रही है, अलैंगिक, यानी कि यहाँ पर क्या है, अ के साथ लैंगिक जुड़ा हुआ है, या बोलो लैंगिक के साथ क्या जुड़ा हुआ है, अ जुड़ा हुआ है, है ना, ये जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर इसका मतलब है अ का मतलब एक, ठीक है, अ का मतलब एक। तो यहाँ पर क्या है, अलैंगिक जनन में सिर्फ एक ही क्या होता है, जनक। क्या है, एक ही जनक काफी होता है क्या करने के लिए, जनन करने के लिए, ठीक है। किस लिए, जनन करने के लिए सिर्फ एक ही जनक काफी होता है। यहाँ जरूरत नहीं होती है कि यहाँ पर नर और मादा दोनों मौजूद हों, यहाँ पे जरूरत नहीं होती है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या बोला कि एक ही जनक यहाँ पर जरूरी होता है। पर जब हम लैंगिक जनन की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या पाते हैं हम कि भाई यहाँ पर नर और मादा, नर और मादा दोनों की जरूरत होती है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, नर और मादा दोनों की जरूरत होती है, ठीक। ये होता है लैंगिक जनन। और अलैंगिक में क्या होता है, सिर्फ एक ही जनक काफी है, ठीक है ना। चलो इतनी बात सबको क्लियर हो गई है, कोई डाउट नहीं है, समझ में आ गया है, बहुत सिंपल सी चीज थी, है ना। चलो ठीक है, अब अगर हम इसके एग्जाम्पल की बात करते हैं, अगर हम यहाँ पर एग्जाम्पल लेके चलते हैं तो सबसे बढ़िया एग्जाम्पल जो हम लेते हैं हमेशा किसका लेते हैं, अमीबा का। सबने सुना होगा अमीबा, बचपन से सुनते हुए आ रहे हैं हम ये नाम, अमीबा अमीबा अमीबा, है ना। फिर से सुन लिया हमने यहाँ पे नाम। तो क्या है ये अमीबा, इसका सबसे बेस्ट और प्यारा एग्जाम्पल है। फिर हम अगर लैंगिक जनन की बात करते हैं तो लैंगिक जनन में क्या होता है, इसका एग्जाम्पल आप क्या दोगे, इसका एग्जाम्पल आप क्या दोगे भाई, मनुष्य आ गए आपके, है ना, मनुष्य आ गए हैं। और क्या आ गए हैं यहाँ पर, हाँ, जहाँ पे नर और मादा दोनों अलग अलग शरीर में होते हैं। यहाँ क्या है, यहाँ तो पता ही नहीं है कि नर है या मादा है, जो भी कोई जनक है वो यहीं का यही है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जब हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करते हैं, यानी कि लैंगिक जनन की बात करते हैं, तो यहाँ पर हमको जानना जरूरी है कि जो नर है और मादा है वो अलग अलग शरीर के अंदर हो, चाहे वो मनुष्य हो, कोई भी जंतु हो या पादप हो, ठीक है, इनमें से कुछ भी हो, तो भैया वो किस में आएगा? लैंगिक जनन में आएगा। इतनी बात क्लियर। और एक और बात यहाँ पे, एक और मजेदार बात जो मैं बताना भूल गई हूँ लेकिन बता रही हूँ कि जब हम यहाँ पर अलैंगिक जनन की बात करते हैं तो यहाँ पर कौन आता है? एक कोशिकीय, एक कोशिकीय जीव, ठीक है, क्या आ रहे हैं यहाँ पे? एक कोशिकीय जीव आ रहे हैं यहाँ पर, ठीक। और यहाँ कौन आते हैं? बहुकोशिकीय जीव आते हैं। यहाँ पर क्या आ रहे हैं आपके? बहुकोशिकीय जीव, ठीक है। चलो इतनी बात बताओ मुझे, अब कितने बच्चों को क्लियर हो गई है? हाँ जल्दी से बताओ। ठीक है, सबको क्लियर इसका मतलब है ना? चलो फिर आगे बढ़ जाते हैं, थोड़ा सा जानते हैं अलैंगिक और लैंगिक जनन के बारे में, है ना, डिफरेंसेस देख लेते हैं। चलो सबसे पहले हम किसके बारे में बात करते हैं? हम सबसे पहले अलैंगिक के बारे में जानते हैं, ठीक है, अलैंगिक जनन के बारे में जानते हैं, ठीक है, जहां पर एक बहुत ही अच्छा खासा सवाल आके फंस जाता है कि अलैंगिक और लैंगिक जनन में अंतर क्या होता है। फंस जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत आराम से आता है ये सवाल, इसलिए मैं यहाँ पर इसको एक स्टार मार्क भी कर रही हूँ, ठीक। और इसी वजह से मैं यहाँ पर आपको अलग अलग अलैंगिक और लैंगिक दोनों को अलग अलग जगह समझाऊंगी, जहां पर आपको अच्छे से समझ में चीज आ जाए। ठीक है, चलो तो अगर मैं इसकी अलैंगिक जनन की बात करती हूँ, सबसे पहली चीज कि इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम कहते हैं ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है। सबसे पहली चीज आपके पास यही आती है यहाँ पर, समझ गए, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बोला। दूसरी चीज यहाँ पर क्या आती है कि यहाँ पर सिर्फ एक ही जनक, ठीक है, एक जनक या फिर क्या बोल सकते हो आप, एकल जीव, एकल जीव क्या करता है, नए जीव को उत्पन्न करता है। ओके, क्या करता है, एक एकल जीव नए जीव को उत्पन्न करता है। क्लियर इतनी बात है ना? चलो ये भी क्लियर हो गया पॉइंट हमारा। ये क्या है हमारा दूसरा पॉइंट है, ठीक है। अब तीसरा पॉइंट क्या आ जाता है हमारे पास यहाँ पर? हाँ, तीसरा पॉइंट क्या है, तीसरा पॉइंट क्या आ जाता है यहाँ पे हमारे पास? तीसरा पॉइंट हमारे पास आता है यहाँ पर कि युग्मक का निर्माण नहीं होता। यहाँ पर युग्मक का निर्माण नहीं होता है, ठीक है, तीसरी चीज हमारे पास ये आ जाती है यहाँ पे कि भाई यहाँ पर युग्मक का निर्माण नहीं हो रहा है, समझने वाली बात है। तीसरी चीज हो गई। चलो चौथी चीज यहाँ पर क्या है? चौथी चीज आपको समझने वाली ये है कि यहाँ पर सतत गुणन के लिए यह एक उपयोगी माध्यम है, ठीक है। हमारे पास नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर ही आ जाता है। क्लियर? यहाँ पर 1 2 3 4, 4 पॉइंट आ गए हैं। पांचवा पॉइंट यहाँ पे क्या आ रहा है कि भाई, ओहो, पांचवा पॉइंट क्या आ रहा है हमारे पास यहाँ पर कि ये किन जीवों में पाया जाता है। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ लिख रहे हैं हम, ये एक कोशिकीय जीवों में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? एक कोशिकीय जीवों में पाया जाता है सबसे, ठीक है, एक कोशिकीय जीवों में ये क्या है, पाया जाता है। पांचवा पॉइंट आ गया है हमारे पास। ठीक है, इसके बाद एक और चीज आती है कि कौन से वर्ग में पाया जाता है। अगर हम वर्ग की बात कर रहे हैं तो कौन से वर्ग में पाया जाता है? ये पाया जाता है निम्न वर्ग में, निम्न वर्ग में पाया जाता है। ठीक है, अलैंगिक जनन कहाँ पाया जाता है? हाँ, निम्न वर्ग में। इतनी बात कितने बच्चों को क्लियर हो गई है ये बताओ जल्दी से। ठीक है, तो यहाँ पर कुल मिला के हमारे पास कितने डिफरेंसेस आए हैं? एक, खैर ये तो डिफरेंसेस नहीं है, ये तो मैंने इसका नाम ही लिखा है, है ना, बेसिकली 1 2 3 4 5, 5 डिफरेंसेस आ गए हैं। चलो बहुत बढ़िया, मुझे उम्मीद है कि यहाँ तक आपको ना बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, है ना। चलो फटाक से आगे बढ़ जाते हैं। अब बात करते हैं हम लैंगिक जनन के बारे में, है ना, लैंगिक जनन। ठीक, चलो डिफरेंसेस है, अच्छे से याद कर लेना, कंफ्यूजन मत रखना बिल्कुल भी, कहीं से कहीं तक। भूल गए ना तो उड़ जाएंगे। ठीक है, चलो अब हमने क्या बोला कि भाई लैंगिक जनन को सबसे पहली बात क्या कहते हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बोलते हैं। सबसे पहली चीज हमने क्या बोला इसको? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बोला। ओके ठीक है। फिर यहाँ पर हमने क्या बात करी कि यहाँ पर हमने अलैंगिक जनन में क्या देखा था कि एकल जीव यहाँ पर रिस्पॉन्सिबल होता है नए जीव को उत्पन्न करने के लिए। लेकिन थोड़ी देर पहले हमने क्या पढ़ा था कि भाई यहाँ पर तो नर और मादा दोनों की जरूरत है, यहाँ पे सिर्फ एक ही जीव काफी है। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर आप लिखोगे कि क्या, कि भाई यहाँ पर दो जीवों की, ठीक है, जो ऐसे कौन से जीव जो अपोजिट सेक्स के हैं, यानी कि एक नर और एक मादा, ठीक है, क्या जो एक नर है और एक मादा है, ठीक है, यहाँ पर क्या होता है, दोनों मिलकर नया जीव बनाते हैं, ठीक है। दूसरा मतलब पहला पॉइंट तो ये आ गया आपके पास कि यहाँ पर हमने क्या बोला था कि एकल जीव होता है और यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, दो जीव होते हैं, है ना। चलो तीसरा पॉइंट क्या लिखेंगे हम, तीसरे पॉइंट के लिए हमने क्या चुना था, हाँ, कि युग्मक का निर्माण होता है यहाँ पर, ये चुना था हमने, कि युग्मक का निर्माण नहीं होता है, ठीक है। तो और यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ की अगर बात कर रहे हैं तो यहाँ पर क्या हो रहा है, नर युग्मक, ठीक है, और मादा युग्मक, नर युग्मक और मादा युग्मक बनते हैं यहाँ पर, ठीक है। क्या बन रहे हैं यहाँ पे, नर और मादा युग्मक यहाँ पर बन रहे हैं। ओके ठीक है, चलो ठीक है। फिर यहाँ पर हमने क्या बोला कि सतत गुणन के लिए यह एक उपयोगी माध्यम है, ये बोला हमने। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे हम, हाँ यहाँ पर आप लिखोगे, क्या लिखोगे कि भैया नया जीव आनुवंशिक रूप से, आनुवंशिक रूप से पैतृक जीवों के समान होता है, लेकिन या परंतु क्या है, समरूप नहीं होता, समरूप नहीं होता, ठीक है। चलो यहां पर ये समझ गए हम, ठीक है ना। ओके, इसके बाद क्या बोल सकते हैं हम, इसके बाद हम कह सकते हैं कि यहाँ क्या होता है, हाँ इस कलर कर लेते हैं कि भाई प्रजाति में क्या होता है, यहाँ पर प्रजाति में विभिन्नताएं उत्पन्न करने में, हाँ यहाँ पर क्या होता है, प्रजाति में विभिन्नताएं उत्पन्न करने में सहायक होते हैं। ठीक है, ये आ गया आपके पास एक और पॉइंट। क्लियर इतनी बात है ना कि भाई हमने क्या बोला कि ये प्रजाति में विभिन्नताएं उत्पन्न करने में सहायक होते हैं। ठीक, इसके बाद यहाँ पर एक और चीज आती है कि ये किन में पाया जाता है, किन में पाया जाता है? अरे भाई तो ये किन में पाया जाता है? बहुकोशिकीय जीवों में, बहुकोशिकीय जीवों में पाया जाता है। ठीक है, और एक और चीज यहाँ पर क्या कि भाई यहाँ पर हमने कहा कि वो कहाँ मिलते हैं, ये आपको ये जो है कहाँ मिल रहे हैं, निम्न वर्ग में पाए जाते हैं। और ये कहाँ मिलेंगे आपको? ये आपको उच्च वर्ग में मिलेंगे, उच्च वर्ग में मिलेंगे। ठीक है, इतनी बात कितने बच्चों को क्लियर हो गई है? अब इतना बता दो, ये सारे के सारे डिफरेंसेस बता दो, कितने बच्चों को समझ में आ गया है? हाँ, क्लियर हो गया इतना सब कुछ? इतने प्यारे तरीके से देखो समझाया है, फिर बोलना मत कि मैम समझ में नहीं आया है, है ना? चलो वेल एंड गुड, समझ में आ गया है तो आगे बढ़ जाते हैं। ओके, तो हमने देखो ये लैंगिक जनन, अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन के बीच में भी यहाँ पर डिफरेंसेस को सीख लिया है। हाँ, अब हमारे पास बेसिकली एक अच्छे तौर पे, ऑफिशियल तौर पे हम क्या बात करेंगे, अलैंगिक जनन के बारे में बात करेंगे। तो अलैंगिक जनन के बारे में देखो हम ऑलरेडी बहुत सारी बातचीत कर चुके हैं, तो ज्यादा कुछ खास यहाँ पे अब आपको बताने के लिए नहीं है, वही चीजें रिपीटेड है कि भाई क्या रिपीटेड है। चलो फिर से लिख देती हूँ यहाँ पर आपको बताने के लिए। क्या बताने के लिए लिख देती हूँ कि भैया यहाँ क्या होता है, ये एक कोशिकीय जीव, एक कोशिकीय जीवों में होता है। फिर से बता रही हूँ ताकि आप परेशान ना हो, ठीक है, और जल्दी जल्दी बता रही हूँ, ठीक है। निम्न वर्ग में पाया जाता है, शॉर्ट में एकदम, ठीक है। एक ही जनक काफी है, एक ही जनक क्या है, काफी है संतति उत्पन्न करने के लिए।
ठीक है, और क्या कह सकते हैं, अच्छा सा एग्जाम्पल लिख सकते हैं कि भैया उदाहरण के लिए क्या कह सकते हो, अमीबा। ठीक है, उदाहरण आपका आ गया अमीबा। तो यहाँ पर अलैंगिक जनन में जब आप लिखोगे तो यही चीजें लिखोगे, है ना। यहाँ पर इतना सारा कुछ दिया हुआ है, कुछ भी लिख दो इसमें से उठा के, कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं रखना है बस। ठीक है, चलो ये आपका आगे अलैंगिक जनन के बारे में। अब हमारे पास आता है एकल जीवों में प्रजनन की विधि। ठीक है, कौन कौन सी विधि आती है? तो सबसे पहले मैं कौन सी विधि का नाम बताऊं? सबसे पहले भैया जो विधि आती है उसका नाम क्या है? विखंडन। क्या है? विखंडन सबसे पहली विधि है। ठीक है, अब अगर ये विखंडन की हम बात कर रहे हैं तो ये दो प्रकार का होता है विखंडन। ठीक है, कौन कौन से दो प्रकार है? एक क्या आ गया आपका द्विखंडन आ गया है, द्विखंडन आ गया है, और दूसरा क्या आ गया है आपका बहुखंडन। ठीक है, द्विखंडन और बहुखंडन। अगर हम द्विखंडन में किसकी बात करते हैं, द्विखंडन में हम अगर एग्जाम्पल की बात करते हैं तो इसका एग्जाम्पल क्या आ जाएगा आपका अमीबा। ठीक है, और इसका एग्जाम्पल क्या आ जाएगा? प्लाज्मोडियम। ठीक है, ये एग्जाम्पल हो जाएगा। अब अमीबा वाले केस में क्या होता है, अमीबा वाले केस में क्या होता है कि यहाँ पर जो दो कोशिका होती हैं, दो कोशिका होती हैं, वो क्या होती है, ओहो, इसमें क्या होता है, जो कोशिका होती है वो दो कोशिकाओं में क्या होती है, विभाजित हो जाती है। जो कोशिका होती है, जो कोशिका होती है वो क्या होती है, दो कोशिका में विभाजित। ठीक है, फिर जब हम प्लाज्मोडियम की बात करते हैं तो प्लाज्मोडियम में क्या होता है भाई, प्लाज्मोडियम में क्या होता है, बहुत सारी कोशिकाओं में विभाजित हो जाती है। जो कोशिका होती है वो बहुत सारी कोशिकाओं में विभाजित हो जाती है। ठीक है, चलो ठीक है, इतना हम समझ गए। दूसरा क्या आता है हमारे पास, दूसरा आपके पास आ गया खंडन। ठीक है, दूसरा क्या आ गया आपके पास, खंडन आ जाता है। खंडन में क्या आता है भाई, खंडन में आपके पास एग्जाम्पल आ गया स्पाइरोगाइरा, स्पाइरोगाइरा। ठीक है, स्पाइरोगाइरा क्या करता है कि यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जो टुकड़े हो जाते हैं, ठीक है, यहाँ पर कभी मान के चलो कि टुकड़े हो गए हैं, जो टुकड़े हो गए हैं किसी भी वजह से, ये टुकड़े क्या होते हैं, ये टुकड़े वृद्धि कर जाते हैं नए जीव में।
है ना, नए जीव में क्या करते हैं, ये वृद्धि कर जाते हैं। ठीक, चलो अब हम अगर तीसरे की बात करते हैं, तीसरा हमारे पास क्या आता है, तीसरा हमारे पास क्या आता है, पुनरुद्भवन। ठीक है, या जिसको हम क्या बोलते हैं, पुनर्जनन, या फिर क्या बोल दिया आपने, रीजनरेशन। ठीक है, क्या बोला आपने, रीजनरेशन बोल दिया इसको, या फिर ठीक है, ये क्या हो गया, सेगमेंटेशन हो गया है, ये क्या है, रीजनरेशन हो गया है। तो यहाँ रीजनरेशन में क्या हो रहा है, यहाँ पर जो जीव है, ठीक है, इस जीव का क्या है कि भैया कोई भी गलती की वजह से इसने चाह के या ना चाह के क्या हुआ, जो जीव है ये क्या हो गया है, टुकड़ों में, क्या है, टुकड़ों में टूट गया है। ठीक है, और जो हर एक टुकड़ा है, है ना, जो हर एक टुकड़ा है वो क्या होता है, नए जीव में, नए जीव में बन जाता है। ठीक है, क्या हो रहा है, नए जीव में बन जाता है। अगर हम इसका एग्जाम्पल लेंगे तो एग्जाम्पल क्या लेंगे हम, इसका एग्जाम्पल लेंगे हम प्लानेरिया। ठीक है, और इसके साथ साथ आप हाइड्रा भी ले सकते हो। ठीक है, इसके साथ साथ आप हाइड्रा भी ले सकते हो। तीन चीजें यहाँ पर क्लियर है ना, तीन चीजें <clears throat> विखंडन, खंडन, पुनरुद्भवन, है ना। चलो, ओहो, यहाँ पे एक पेज जोड़ना पड़ेगा हमको, हमने सोचा था यहीं पे काम चल जाएगा पर हम गलत थे। यहाँ पर हमको एक पेज जोड़ना है, आ जाओ जोड़ लेते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है मुकुलन। क्या आता है नेक्स्ट हमारा, मुकुलन आ जाता है। ठीक है, कौन सा था ये, तीसरा, अब आएगा चौथा, मुकुलन आ गया हमारा। मुकुलन में क्या होता है, जो जीव होता है तो जीव के शरीर पर क्या होता है, एक उभार आ जाता है। ठीक है, यहाँ पर जो जीव है उसके शरीर पर क्या हुआ, उभार आ गया है। क्या आ गया है, उभार होता है। ठीक है, ये जो उभार होता है, इस उभार को हमने क्या बोला, मुकुलन बोला, मुकुल बोलते हैं या कहते हैं। ठीक है, ये जो उभार है इसको क्या बोला हमने, मुकुल बोला। हम यहाँ पे मुकुलन की तो बात कर रहे हैं, यानी कि हम किसकी बात कर रहे हैं, बडिंग की बात कर रहे हैं। ठीक है, क्या है ये, बडिंग है। ठीक है, तो मुकुल यानी कि हमने क्या बोला, ये बड है। ठीक है, ये मुकुल है। अब ये जो मुकुल है ये क्या होता है, ये जीव के शरीर से, क्या हुआ है, अलग हो जाता है, अलग हो जाता है, ठीक है। और अलग होके क्या करता है, ये नया जीव बना लेता है, नया जीव बनाता है, ठीक है, नया जीव बना लिया है। अब अगर इसके एग्जाम्पल की बात करोगे तो एग्जाम्पल में क्या आ जाएगा आपके पास यहाँ पर, हाइड्रा है ना, हाइड्रा और ईस्ट, दो एग्जाम्पल आ जाएंगे यहाँ पर, हाइड्रा और ईस्ट। तो यहाँ पर टेंशन लेने वाली कोई भी बात नहीं है, ये सारी की सारी चीजें अभी आगे आपको अच्छे से समझाई जाएंगी, परेशान मत होना बिल्कुल भी। चलो इसके बाद आपका आता है बीजाणु समासंग, ठीक है। इसके बाद पांचवें नंबर पे आता है बीजाणु समासंग, ठीक है। किसमें पाया जाता है ये? ये आपका पाया जा रहा है राइजोइड्स में, ठीक है, राइजोइड्स में पाया जाता है ये। फिर इसके बाद आता है आपका कायिक, क्या है इसके बाद, कायिक प्रवर्धन, ठीक है, कायिक प्रवर्धन यानी कि वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन। तो यहाँ पर जो कायिक भाग होते हैं, यानी कि जो इसके वेजिटेटिव भाग हैं, जो कायिक भाग हैं, इनसे क्या होता है, नए जीव बनते हैं। जैसे कि कौन कौन से हैं, हाँ, जो कायिक भाग हैं, जड़ है, तना है, पत्तियां हैं, है ना, ये सब है, ठीक है। और एग्जाम्पल क्या है इसका, ब्रायोफिलम। एग्जाम्पल क्या जाता है यहाँ पे, ब्रायोफिलम आ जाता है, जिसको हिंदी में हम क्या बोलते हैं, पत्थर चटा बोलते हैं, एक पौधा है, ठीक है। उसमें आगे बताऊंगी उसके बारे में भी, ठीक है। चलो, तो ये चीजें हैं जो यहाँ पर आपको जाननी है। ओके, ये चीजें हैं जो क्या है भाई आपको यहाँ पर जानने की जरूरत है, ठीक है। चलो फिर आगे बढ़ते हैं। क्या आगे बढ़ते हैं, किसके बारे में बात करेंगे हम किसके बारे में बात करेंगे अब? यहाँ बात करेंगे विखंडन के बारे में सबसे पहले, ठीक है। विखंडन को भी तो ये जितने की जितनी चीजें हमने यहाँ पर ये शॉर्ट में देखी हैं, इनके बारे में भाई मन है नहीं है अच्छे से जानने का, बताओ मन है नहीं है, है ना? आगे बढ़ जाते हैं। चलो फिर विखंडन के बारे में बात करते हैं सबसे पहले। तो विखंडन में हमने क्या बोला कि विखंडन के बारे में हमने क्या बात करी, सिंपल सी चीज है, हमने भैया को ज्यादा बात नहीं करी। विखंडन में हमने क्या बात करी कि ये दो प्रकार का होता है। हमने क्या बोला कि ये दो प्रकार का होता है। कौन कौन से दो प्रकार हैं भाई, एक द्विखंडन ठीक है, यहाँ पर क्या आता है आपका, अमीबा आता है, है ना। और जो है क्या बोलते हैं, यहाँ पर जो कोशिका होती है वो दो कोशिकाओं में क्या होती है, विभाजित हो जाती है। सिंपल सी चीज है, यही पढ़ा है हमने, है ना। हमने क्या बोला, ये एक अमीबा है, ठीक है, ये अमीबा है, यहाँ पर क्या हो रहा है, द्विखंडन हो रहा है, है ना। तो यानी कि द्विखंडन मतलब यानी कि क्या हो रहा है, बाइनरी, है ना, बाइनरी फिशन। तो बाइनरी फिशन में क्या हो रहा है यहाँ पे कि भैया हमने क्या बोला, अमीबा है, यहाँ पे क्या है, ये धीरे धीरे करके ऐसे ऐसे करके ना एक दूसरे से ऐसे ऐसे होने लगता है, यहाँ पे डिस्टेंस आने लग जाता है, है ना। और यहाँ पर क्या है, दो न्यूक्लियस आ जाते हैं इस तरीके से, इसका ऐसे करके, और फिर ये क्या है, थोड़ी देर बाद ना एक टाइम के बाद ये इस तरीके से दो संतति बन जाती है इसकी। तो ऐसे क्या होता है, डिवाइड हो जाता है, है ना। तो ये हमारा क्या हो गया, द्विखंडन हो गया। फिर जब हम यहाँ बहुखंडन की बात करते हैं, बहुखंडन, मल्टीपल फिशन जिसको हम बोलते हैं, है ना। यहाँ क्या होता है, इसमें स्पायरोगायरा आता है इसमें, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर टुकड़े होते हैं, और ये टुकड़े जो अगर इसके टुकड़े हो गए, ये टुकड़े क्या है, ये नए जीव में बदल जाते हैं। स्पायरोगायरा कैसा होता है आपका, इस तरीके से होता है ना, हाँ इस तरीके से, है ना, ऐसे ही होता है। यहाँ पर अगर ये यहाँ से टूट जाए, यहाँ से टूट जाए, या कैसे भी टूट जाता है, यहाँ से भी टूट जाए, तो हर एक पार्ट क्या है, अपने आप को एक नए पार्ट में क्या करेगा, बदल देगा। समझ गए? चलो इसके बारे में पढ़ लेते हैं। यहाँ देखो, इसके बारे में पढ़ते हैं आप। क्या पढ़ोगे इसके बारे में आप? इसके बारे में हम पढ़ेंगे कि एक कोशिकी जीवों में कोशिका विभाजन अथवा विखंडन द्वारा नए जीवों की उत्पत्ति होती है, जिसके बारे में बहुत देर से हम बातें पे बातें पे बातें पे बातें करे जा रहे हैं, है ना। ये बातें करें अब तक। अब विखंडन के अनेक तरीके प्रेक्षित किए गए हैं। अनेक जीवाणु तथा प्रोटोजोआ की कोशिका विभाजन द्वारा सामान्यतः दो बराबर भागों में विभक्त हो जाती है, या बोल सकते हैं कि डिवाइड हो जाती है। अमीबा जैसे जीवों में कोशिका विभाजन किसी भी तल से हो सकता है। कि मैंने कहा ये अमीबा है, जरूरी नहीं है कि ये ऐसे ही कटे, है ना। ये अमीबा है, अगर ऐसे भी कट सकता है, ऐसे भी, ऐसे भी, ऐसे भी, ऐसे भी, मतलब कैसे भी कट सकता है। वो दो ही भागों में बटेगा, उससे दो ही क्या बनेंगे, कोशिका बनेगी। इससे सिंपल सी चीज, चाहे कैसे भी कटो। परंतु कुछ एक कोशिक जीवों में शारीरिक संरचना अधिक संगठित होती है, यानी कि ऑर्गेनाइज्ड होती है, बहुत एक वेल डेवलप्ड मैनर में होती है। लेकिन वो होते क्या है, वो होते सिर्फ यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, यानी कि एक कोशिकीय जीव है। अब उदाहरण किसका लें हम, कालाजार के रोगाणुओं की बात करते हैं। कालाजार के रोगाणु हो गए, लेस्मेनिया हो गया है। लेस्मेनिया में कोशिका के एक सिरे पर कोड़े के समान सूक्ष्म संरचना होती है। ऐसे जीवों में द्विखंडन एक निर्धारित तल से होता है। मलेरिया परजीवी हो गया, प्लाज्मोडियम हो गया।
अब प्लाज्मोडियम जैसे अन्य एक कोशिकीय जीव एक साथ अनेक संतति कोशिकाओं में विभाजित हो जाते हैं, जिसे हम बहुखंडन कहते हैं। दूसरी ओर ईस्ट कोशिका से छोटे मुकुलन उभरकर कोशिकाओं से अलग हो जाते हैं तथा स्वतंत्र रूप से वृद्धि करते हैं। अब यहाँ पर बहुत ही प्यारा और अच्छे तरीके से एग्जाम्पल दिया हुआ है अमीबा का। ये आपको क्या दिखाया हुआ है? अमीबा दिखाया हुआ है, ठीक है। इस अमीबा में क्या हो रहा है, देखो कि ये हमारा एक पूरा क्या है, जनक है। ये क्या है? जनक है, ठीक है। जनक क्या होता है? पेरेंट होता है। जनक क्या हो गया? पेरेंट हो गया, ठीक है। अब धीरे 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 इसका जो न्यूक्लियस है, यानी कि ये जो केंद्रक है, ये क्या हो रहा है, ये फैलना शुरू कर रहा है, ठीक है। फैलना शुरू किया इसने तो अंदर का जो जीव द्रव्य है, जो जीव द्रव्य है यानी कि जो साइटोप्लाज्म है, वो भी क्या कर रहा है अपने साथ यहाँ पर इसको फैल रहा है, चौड़ा हो रहा है। धीरे धीरे करके देखो ये और दूर पहुंच गए हैं, यहाँ पर पहुंच गए हैं और दूर पहुंच गए, फिर इस तरीके से देखो बीच में इतनी जगह बच जाती है। और यहाँ पर क्या होता है, जब इनकी फेवरेट कंडीशंस आ जाती है, फेवरेबल कंडीशन आ जाती है जो इनको चाहिए होती हैं, तो ये दो भागों में विभाजित हो जाता है। अमीबा में ये कहानी होती है। चलो इतनी बात सब बच्चों को मेरे ख्याल से समझ में आ गई होगी कि भैया यहाँ पर विखंडन में क्या कहानी चल रही है, है ना। चलो बढ़िया, आगे बढ़ जाते हैं। अब आता है हमारे पास खंडन। तो अगर हम खंडन की बात करते हैं तो खंडन में क्या लिखेंगे हम कि हमने एग्जाम्पल लिया था स्पाइरोगायरा का, है ना, सेगमेंटेशन इसको बोलते हैं। हमने स्पाइरोगायरा की बात करी थी, ठीक है, स्पाइरोगायरा की। हमने क्या बोला था यहाँ पर कि यहाँ पर टुकड़े हो जाते हैं स्पाइरोगायरा में। रुको रुको रुको, हमने क्या किया यहाँ पर, हमने कुछ गड़बड़ करी है। बहुखंडन में स्पाइरोगायरा नहीं होता है, है ना, यहाँ प्लाज्मोडियम था। I am sorry, यहाँ पर गलत हो गया, ठीक। यहाँ क्या था, यहाँ पे बहुखंडन में क्या था हमारे पास एग्जाम्पल, हाँ यहाँ पर था प्लाज्मोडियम, ठीक है, प्लाज्मोडियम था। यहाँ पर जो कोशिका होती है वो बहुत सारी कोशिकाओं में क्या होती है, डिवाइड हो जाती है, है ना, क्या होती है, डिवाइड होती है, या बोल सकते हैं क्या, विभक्त हो जाती है, विभक्त हो जाती है।
ठीक है, तो अब यहाँ पर प्लाज्मोडियम का एग्जाम्पल था, अभी क्लियर हो गया है। चलो बच गए, अच्छा हुआ यहाँ पर देख लिया। खंडन की बात आ रही है, यहाँ पर आ गया हमारा स्पायरोगैरा। तो यहाँ पर हमने स्पायरोगैरा की बात करी है कि यहाँ पर हमने क्या बोला कि ये क्या है, ये स्पायरोगैरा है, इस तरीके से। ठीक है, ये आपका क्या है, स्पायरोगैरा है। देखा होगा आपने स्पायरोगैरा नीचे पानी में पाया जाता है। ये रहा आपका स्पायरोगैरा। अब किसी भी रीजन की वजह से ये यहाँ से कट गया है, यहाँ से कट गया है, तो 1 2 3, तीन पार्ट हो गए, है ना, तीन पार्ट मिल गए हमको स्पायरोगैरा के यहाँ से। तो ये जो तीनों पार्ट है ना, ये तीनों पार्ट अलग अलग जीव के रूप में क्या करेंगे, बदल जाएंगे। क्या करेंगे, ये जो तीनों पार्ट हैं, ठीक है, स्पायरोगैरा में यहाँ क्या होगा कि भाई ये जो टुकड़े हैं, ठीक है, ये जो टुकड़े हैं ये क्या होगा, ये अलग ही वृद्धि कर लेते हैं और क्या करते हैं, नया जीव बना लेते हैं। ठीक है, क्या बना लिया है इन्होंने, नया जीव बना लिया है। चलो बढ़िया। थोड़ा सा अच्छा, द्विखंडन और बहुखंडन में अंतर समझ लो पहले आप। ठीक है, क्या है द्विखंडन और बहुखंडन में अंतर। चलो ठीक है, फिर एक बार ये द्विखंडन और बहुखंडन में अंतर देख लेते हैं, है ना। वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये कई बार आ जाता है। ठीक है, क्या है ये इंपॉर्टेंट है, इसको एक बार आप देख लीजिएगा। ठीक है, इसलिए यहाँ पर ये क्या है, दिया गया है। ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी इसके बारे में बहुत सारा यहाँ पढ़ा चुकी हूँ मैं आपको, यहाँ पर पढ़ा चुकी हूँ, तो इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। चलो अब आगे बढ़ते हैं खंडन की तरफ। ठीक है, खंडन की बात करते हैं। खंडन में क्या हमने, खंडन में क्या स्पायरोगैरा के बारे में ही बात कर रहे थे अभी तक हम, है ना, स्पायरोगैरा के बारे में ही बात कर रहे थे। तो यहाँ खंडन में क्या होता है एक बार ये भी जान लेते हैं। ओहो, यहाँ पर ये गड़बड़ी ये हुई है कि इसको यहाँ आना था, ठीक है, यहाँ आना था इसको। तो यहाँ पर क्या है, सरल संरचना वाले बहुकोशिक जीवों में जनन की सरल विधि कार्य करती है। उदाहरण के लिए स्पायरोगायरा, ठीक है, उदाहरण के लिए स्पायरोगायरा सामान्यतः विकसित होकर छोटे छोटे टुकड़ों में खंडित हो जाता है। ये टुकड़े अथवा खंड वृद्धि कर नए जीव यानी कि व्यष्टि में विकसित हो जाते हैं, जैसा कि हमने यहाँ पर देखा था अभी। ठीक है, चलो इसके बाद हम पुनरुद्भवन यानी कि पुनर्जनन यानी कि दोबारा जनन करना, है ना, जिसको हम रीजनरेशन भी कहते हैं। तो यहाँ पर हम रीजनरेशन की बात करेंगे। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जो जीव होता है वो किसी भी घटना की वजह से, किसी भी घटना की वजह से क्या हो रहा है, टुकड़ों में टूट गया बेचारा, ठीक है, किसी भी घटना की वजह से टुकड़ों में टूट गया है। ठीक है, चलो इसको हम कैसे समझते हैं, प्लेनारिया से समझते हैं। ये क्या है आपका, ये एक प्लेनारिया है। ठीक है, प्लेनारिया इस तरीके का जीव होता है। अब कोई भी दिक्कत हुई, आंधी तूफान आया, किसी चीज से टकरा गया, कैसे हुआ, या कोई इसके ऊपर क्या आ गया, प्रे आ गया, मतलब कि कोई इस पे हमला करने आ गया, इसको पूंछ पकड़ ली, इसकी मुंह पकड़ लिया, इसका XYZ कुछ भी हो गया, तो ये क्या हुआ भाई, ये कहीं से कहीं से कहीं से कट लग गया इसमें। अब सपोज करो 3 कट लग गए, तो 1 2 3 और 4, 4 भागों में क्या हो गया, डिवाइड हो गया। कैसे 4 भागों में क्या हो गया, ये डिवाइड हो गया है। ठीक है, अब जब ये 4 भागों में डिवाइड हो गया है तो भैया मजेदार बात ये है कि ये जो चारों के चारों भाग है ना, टुकड़ों में टूट गए थे, तो ये चारों के चारों भाग क्या है, ये नए जीव में बदल जाएंगे, है ना। चारों के चारों भाग ये क्या है, नए जीव में बदल जाएंगे। तो इसका एग्जाम्पल मैंने अभी एक तो प्लेनारिया बता दिया आपको, प्लेनारिया, और दूसरा क्या है, हाइड्रा। ठीक है, दो एग्जाम्पल हैं इसके। चलो यहाँ पे समझ लेते हैं थोड़ा सा इसको कि क्या है, पूर्ण रूपेण विभेदित जीवों में अपने कायिक भाग से नए जीव के निर्माण की जो क्षमता होती है, यानी कि जो कैपेसिटी होती है, ठीक है, अर्थात किसी कारणवश जीव छत विछत हो गया, मतलब टूट गया, कट गया, फट गया, अथवा कुछ टुकड़ों में टूट गया, तो इसके अनेक टुकड़े वृद्धि कर नए जीव में विकसित हो जाते हैं। मैंने तो सिर्फ एक एग्जाम्पल लिया कि सपोज करो 4 टुकड़े बने, हो सकता है इसके और टुकड़े हो गए, और टुकड़े हो गए, और टुकड़े हो गए, और टुकड़े हो गए, तो जितने भी टुकड़े होंगे उतने जीव बन जाएंगे। ठीक है, अब एग्जाम्पल हाइड्रा तथा प्लेनारिया जैसे सरल प्राणियों को यदि कई टुकड़ों में काट दिया जाए तो प्रत्येक टुकड़ा विकसित होकर पूर्ण जीव का निर्माण कर देता है, और यही क्या कहलाता है, रीजनरेशन। रीजनरेशन मतलब दोबारा से बनना, है ना, जैसे कि पुनर्जनन यानी कि फिर से जनन, है ना, तो क्या कहला रहा है ये, पुनरुद्भवन कहलाता है। ओके, क्लियर इतनी बात। चलो ये देखो, ये है आपका, यहाँ क्या हो रहा है देखो, इस तरीके से दो भागों में विभाजित हो गया था ये, है ना, और क्या हुआ है देखो, फिर से इसने नया शरीर बना लिया, ये देखो, ठीक है ना, ये पूरा एक शरीर था, दो में विभाजित हो गया, टूट गया किसी कारण से। अब ये देखो इसने क्या कर लिया, अपना दोनों अलग अलग शरीर में बन गए, इस तरीके से कि भाई डे 1 पे क्या हुआ, डे 1 पे ये 1 2 और 3, तीन पार्ट्स में थे, ठीक है। डे 0 पे, डे 1 पे क्या हुआ, कुछ इस तरीके से बन गई है ना। डे 3 पे क्या हुआ, थोड़े और ज्यादा डेवलप हो गए हैं ये, और डे 7 पे क्या हुआ, पूरा का पूरा जीव बन गया है। देखो कमाल की चीज है, मतलब हमारी नेचर इतनी खूबसूरत है, इतनी खूबसूरत है कि अलग अलग तरीके से, मतलब सबको उन्होंने बोला है कि भाई सबको जीने का हक है, लेकिन सोच के देखो अगर किसी मनुष्य का हाथ कट जाएगा तो क्या वो इस तरीके से 7वें दिन में पूरा हाथ लेके बैठ जाएगा, है? या किसी का पैर कट गया, अगर भैया अगर बाल भी कटवाते हैं ना तो वो भी जो है कब कितने टाइम बाद आते हैं, है ना, एकदम तो नहीं है कि इतनी जल्दी जल्दी आ जाते हैं। और इनके सोचो जो रीजनरेशन पावर है इनकी, है जो कैपेसिटी है वो कितनी ज्यादा है कि मतलब विद इन 7 डेज ये फिर से पूरा एक जीव बदल गया विद इन 7 डेज। चलो अब आता है मुकुलन। देखो मुकुलन में, ठीक है, मुकुलन में क्या है, ये हाइड्रा का एग्जाम्पल दे रखा है, है ना, कि हमने कहा ये एक हाइड्रा का पेड़ है, ठीक है, इसको बीच से कहीं गलती से कट गया है तो भैया इसके दो नए पार्ट बन गए हैं, है ना। तो हमने मुकुलन में क्या पढ़ा था कि जो जीव होता है, है ना, उसके शरीर पर उभार होता है या कट जाता है, है ना, किसी भी तरीके से, तो वो क्या होता है, नए शरीर में विकसित कर लेता है खुद को। जैसे हाइड्रा जैसे कुछ प्राणी पुनर्जनन की क्षमता वाली कोशिकाओं का उपयोग मुकुलन के लिए करते हैं। हाइड्रा में कोशिकाओं के नियमित विभाजन के कारण एक स्थान पर उभार विकसित हो जाता है। ये उभार मुकुल वृद्धि करता हुआ नन्हे जीव में बदल जाता है तथा पूर्ण विकसित होकर जनक से अलग होकर स्वतंत्र जीव बन जाता है। ठीक है, चलो इसको क्या बोलते हैं हम, इसको बोलते हैं मुकुलन को बडिंग। ये देखो ये इस तरीके से होता है, है ना। ये क्या है, यहाँ पे बड निकली, बड से ये पेड़ निकल गया, है ना, बड से ये क्या हो गया, पेड़ निकल गया। इस तरीके से देखो ये क्या है, इसके टेंटिकल्स हैं। चलो अब आता है कायिक प्रवर्धन। कायिक प्रवर्धन में क्या होता है, हमने बोला यहाँ पर जो कायिक भाग होते हैं, ठीक है, जो कायिक भाग होते हैं वो आते हैं। कैसे है कायिक भाग, आपके पत्ती है, है ना, पत्तियां हो गई हैं, जड़ हो गए हैं, है ना, और क्या है, तना है, ठीक है, ये क्या आपके कायिक भाग है, है ना। यहाँ पर देखो मैंने एक ब्रायोफिलम का एक एग्जाम्पल दिया था जिसको हम पत्थर चटा कहते हैं। देखा होगा आपने ये अपने घर के आसपास कि इस तरीके से यहाँ से क्या होता है ना, कहीं से भी जहाँ कट होता है यहाँ से पेड़ निकलता है, यहाँ से क्या होता है, पेड़ निकल जाते हैं, ठीक है। जो कायिक भाग होते हैं यानी कि जो वेजिटेटिव पार्ट्स होते हैं उनकी बात चल रही है। तो यहाँ पर कायिक प्रवर्धन में कुछ पौधों में नए पौधे का निर्माण करके कायिक भाग जैसे जड़, तना, पत्तियां आदि से होता है, इसे कायिक प्रवर्धन कहते हैं। इसकी प्राकृतिक विधियां क्या है? सबसे पहले अगर जड़ की बात करें तो जड़ से कौन से पौधे आ जाते हैं, डहेलिया, शकरकंदी। तने की बात करें तो आलू या अदरक। अब पत्तियों की बात करें तो ब्रायोफिलम, ये देखो ये वाला एग्जाम्पल ब्रायोफिलम का है पत्ती से, कि पत्तियों की जो कोर पर कलिकाएं होती हैं, ये रही कलिकाएं, ये कोर है, है ना, ये कोर है कहीं से भी, विकसित होकर नया पौधा बना लेती हैं। ठीक है, अब कृत्रिम विधियां आ जाती हैं आपकी। ठीक है, कृत्रिम विधियां यानी कि आर्टिफिशियल, यानी कि रोपण, कृतन और लेयरिंग। अब रोपण से आम होता है, कृतन से गुलाब होता है, लेयरिंग से चमेली बनती है। ठीक है, चलो फिर आता है बीजाणु समासंग। ठीक है, यानी कि स्पोर फॉर्मेशन इन राइजोपस। यहाँ पर हमने राइजोपस का आपको एग्जाम्पल दिया था, किसमें पाया जाता है ये? राइजोपस में पाया जाता है। ठीक है, किसमें पाया जा रहा है? राइजोपस में पाया जा रहा है। ठीक है, कहाँ पे? कि भाई राइजोइड्स बनते हैं यहाँ, राइजोइड्स में। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, कुछ जीवों के तंतुओं के सिरों पर बीजाणुधानी बनती है। ये क्या है? ये तंतु है, है ना, हाइफी जिसको कहते हैं। इसके ऊपर ये क्या बन रही है? बीजाणुधानी बन रही है, जिनमें बीजाणु होते हैं। इनमें क्या है? ये स्पोर्स हैं, यानी कि क्या है? बीजाणु है। ठीक है, क्या है ये? बीजाणु है। अब बीजाणु गोल संरचनाएं होती हैं। ठीक है, ये क्या है? ये गोल संरचनाएं हैं। इसके अंदर जो है इस तरीके से गोल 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 क्या है, संरचनाएं होती हैं। ठीक, जो एक मोटी भित्ति से रक्षित होती हैं। ये क्या है? एक मोटी भित्ति से क्या है? रक्षित हैं। ठीक, अनुकूल परिस्थिति मिलने पर बीजाणु वृद्धि करने लगते हैं। ठीक है, यहाँ क्या होता है, जैसे ही अनुकूल परिस्थिति आती है ये क्या होती है, यहाँ से फट जाता है। ये इस तरीके से पैक्ड है ना, ये फट जाएगा और जो अंदर स्पोर्स हैं ये क्या होंगे, स्पोर्स बाहर निकल आते हैं। ठीक है, चलो फिर आता है लैंगिक जनन। ठीक है, लैंगिक जनन की जब हम बात करते हैं तो लैंगिक जनन में हमने क्या देखा है भाई, हाँ, कि इस विधि में क्या होता है। अगर मैं इस विधि की बात करती हूँ तो यहाँ पर जो नई संतति है वो क्या होती है, उत्पन्न करने के लिए क्या होता है, दो जीवों की भागीदारी चाहिए होती है। दो जीवों की भागीदारी चाहिए होती है। ठीक है, क्या दो जीवों की भागीदारी यहाँ पर जरूरी है। ठीक, एक कोशिका वाले जीवों की तरह नहीं है कि भैया एक ही जनक काफी है, यहाँ पर नर और मादा दोनों जनकों की जरूरत होती है। सोचने वाली बात यह है, याद रखने वाली। ओहो, कहाँ थे हम? यहाँ पे। दूसरी चीज क्या बोला हमने यहाँ पर, नर और मादा युग्मक बनते हैं। नर और मादा युग्मक। जब हम नर युग्मक की बात करते हैं तो नर युग्मक हमारे पास क्या आते हैं, शुक्राणु आते हैं, जिनको हमने क्या बोला, स्पर्म्स बोला। इसको हमने क्या बोला, स्पर्म बोला। फिर हम मादा युग्मक की बात करते हैं। तो मादा युग्मक में हमारे पास क्या है, अंडाणु है।
जिसको हम क्या बोलते हैं? ओवम। ठीक है, जिसको हमने क्या बोला? ओवम बोला। अब यहां पर देखो हम क्या बोल रहे हैं कि यहाँ पर क्या है, नर और मादा युग्मक है हमारे पास। एक हमको नर चाहिए होता है और मादा चाहिए होती है। जब हम यहाँ पर लैंगिक जनन की बात करते हैं, यानी कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की जब यहाँ पर बात हो रही है, तो नर और मादा की जरूरत है। नर क्या होता है आपका? मेल होता है, और मादा क्या होती है? फीमेल होती है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है, नर और मादा युग्मकों की बात हो रही है ना, तो नर युग्मक कौन से है आपके पास? ये नर के पास से हमें शुक्राणु मिल जाते हैं, यानी कि क्या मिल रहे हैं? स्पर्म्स मिल रहे हैं, है ना। और मादा से क्या मिल रहा है? अंडाणु मिल रहा है। अंडाणु क्या है आपका? ओवम है। ठीक है, ये दोनों मिल रहे हैं यहाँ पर। अब क्या होता है, जब नर से हमें शुक्राणु मिला, मादा से अंडाणु मिला, तो इन दोनों का क्या होगा? इन दोनों का संलयन हो जाता है। इन दोनों का क्या हो रहा है? संलयन। ठीक है, यानी कि क्या हो रहा है? निषेचन होता है। ठीक है, निषेचन को क्या बोलते हैं? फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन। ठीक है, तो इन दोनों के मिलने से क्या हो रहा है? निषेचन की क्रिया हो रही है, यानी कि फर्टिलाइजेशन हो रहा है यहाँ पर। अब जब फर्टिलाइजेशन होगा तो इसका मतलब है कि यहाँ पर क्या होगा? संतति का निर्माण होगा। क्या बनेगी यहाँ पर? संतति बनेगी। ठीक है, तो हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं कि भाई नर और मादा युग्मक के मिलने से, नर और मादा युग्मक के मिलने से, या फिर युग्मक के निषेचन से, निषेचन से क्या हो रहा है? हाँ, संतति बनती है, संतति बनती है। ठीक है, संतति बनती है। और क्या हो रहा है यहाँ पे भाई? संतति बन रही है, तो इस संतति में क्या है? विभिन्नता। क्या है इस संतति में? विभिन्नता होती है। ठीक है, अलग अलग होते हैं, है ना। क्लियर है इतनी बात? ठीक, संतति में क्या है? विभिन्नता है। ठीक, अब यहाँ पर ये जो निषेचन हुआ है, ये जो संतति बनी है, ठीक है, इससे ये जो संतति बनेगी, इस संतति से पहले ये क्या बनेगा? इस संतति से पहले यहाँ पर क्या बनेगा भाई? युग्मनज बनेगा, युग्मनज, है ना, जिसे हम क्या बोलते हैं? जाइगोट बोलते हैं। ठीक है, तो संतति से पहले क्या बनता है यहाँ पर लिख देती हूँ, संतति से पहले, या फिर इसको ऐसे लिख लो कि ये जो संतति है, ठीक है, ऐसे रुको, इसको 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 संतति नहीं, इसको हम निषेचन से क्या बन रहा है, ये यही लिख लेते हैं। निषेचन से क्या बन रहा है यहाँ पर, निषेचन की वजह से यहाँ क्या बन रहा है, युग्मनज, युग्मनज, यानी कि हमने इसको जाइगोट बोला, ठीक है। और यहाँ पे निषेचन से क्या है, युग्मनज, ठीक है, बनते हैं, ठीक है। इसके बाद ये जो युग्मनज है वो क्या है, संतति में बदल जाएंगे। ओके, इतनी बात क्लियर सबको, है ना? मुझे लगता नहीं है कि अब यहाँ पे कोई ज्यादा तकलीफ होनी चाहिए समझने में, समझाने की पूरी कोशिश की गई है। चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ जाते हैं। ये देखो, इस जनन विधि में नई संतति उत्पन्न करने हेतु व्यष्टि या एकल जीवों की भागीदारी होती है। दूसरे शब्दों में नवीन संतति उत्पन्न करने हेतु नर व मादा दोनों लिंगों की आवश्यकता होती है। लैंगिक प्रजनन नर व मादा युग्मक के मिलने से होता है। नर व मादा युग्मक के मिलने के प्रक्रम को निषेचन कहते हैं, यानी फर्टिलाइजेशन कहते हैं, और संतति में विभिन्नता उत्पन्न होती है। सिंपल एंड स्वीट सी बात है। चलो, इसके बाद यहाँ पर एक बात जाननी जरूरी है। क्या जरूरी है आप पूछोगे, तो यहाँ पर जानने वाली बात यह है कि भाई जो लिंग के आधार पर, लिंग के आधार पर जो जीव होते हैं, जीवों को दो वर्गों में विभाजित करते हैं, ठीक है। दो वर्गों में क्या है, विभाजित करते हैं, ठीक है, लिंग के आधार पर। कि भाई पहला अगर मैं बात करूं तो पहला क्या आ जाएगा हमारे पास, एक लिंगी आ जाएगा, ठीक। पहला क्या आ गया आपके पास, एक लिंगी, ठीक है, एक लिंगी आ गया, जिसको हम क्या बोलते हैं, यूनिसेक्सुअल बोलते हैं, जिसको हम क्या बोला हमने, यूनिसेक्सुअल। इसका मतलब यहाँ पर क्या है, इसका मतलब जो यहाँ पर नर है, नर और मादा, ये दोनों क्या है, ये दोनों अलग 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 क्या होते हैं, वेष्टियों में होते हैं, ठीक है, ठीक है। जैसे कि अगर हम इसका एग्जाम्पल की बात करें, यानी कि हम इसके उदाहरण की बात करें, उदाहरण की अगर हम बात करते हैं, उदाहरण में हमारे पास क्या आ जाता है, पपीता, ठीक है, और क्या आ गया हमारे पास, तरबूज, है ना, और क्या आ गया, हाँ, और क्या आ जाएगा, मनुष्य, हम भी तो क्या है, एक लिंगी है ना। मनुष्य, घोड़ा, बंदर, मछली आ गया, हाँ मछली, मेंढक आदि, कबूतर उबूतर ये भी लिख सकते हो आप यहाँ पे। तो सारे के सारे क्या है, उदाहरण है किसके, एक लिंगी, यानी कि यूनिसेक्सुअल के ये क्या है, एग्जाम्पल है, ये है यूनिसेक्सुअल ऑर्गेनिजम्स, यानी कि एक लिंगी जीव है ये। चलो अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पे एक और चीज कि भाई जो जीव केवल, यहाँ पे जानने वाली बात ये है, जो जीव केवल शुक्राणु उत्पन्न करते हैं, शुक्राणु उत्पन्न करते हैं, वो क्या होते हैं, वो होते हैं नर जीव, ठीक है, यानी कि मेल। क्या होते हैं, मेल होते हैं वो, ठीक है। और इसके साथ साथ जो जीव केवल अंडाणु यानी कि ओवम उत्पन्न करते हैं वो क्या कहलाते हैं, मादा यानी कि फीमेल जीव, ठीक है। इतनी बात कितने लोगों को समझ में आ गई है, थम्स अप करो और मुझे बता दो, ताकि क्लास को मैं क्या है अच्छे और प्यारे तरीके से आगे बढ़ा सकूं बिना किसी रुकावट के, ठीक है। जल्दी बताओ, क्लियर हो गई है? थम्स अप दिखा दो फटाफट से भाई। एक लिंगी के बारे में सब कुछ पता कर लिया है तो चलो फिर अब द्विलिंगी के बारे में पता कर लेते हैं, है ना। बहुत अच्छे बच्चे हो, सबको समझ में आ जाता है, है ना। अब दूसरा क्या आ गया आपका, द्विलिंगी आ जाता है, द्विलिंगी, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, बाइसेक्सुअल। क्या बोला हमने, बाइसेक्सुअल बोला। अब यहां पर इसको द्विलिंगी को एक और चीज बोलते हैं, क्या बोलते हैं, उभयलिंगी। क्या बोला आपने, उभयलिंगी बोला, ठीक है। चलो अब यहाँ पर नर और मादा लिंग जो होते हैं वो हो सकता है कि किसी एक ही के शरीर में हो। यहाँ पर जो नर है और मादा है, ठीक है, ये क्या होते हैं, नर और मादा लिंग एक ही शरीर में हो सकते हैं, ठीक है, एक ही शरीर में हो सकते हैं, ठीक है जी। अब इसके बाद क्या बात करते हैं कि एग्जाम्पल के बारे में अगर हम देखें कि हम उदाहरण देखें, उदाहरण की बात करते हैं। उदाहरण में आप यहाँ क्या ले सकते हो, उदाहरण में आप ले सकते हो यहाँ पर सरसों, है ना, जिसको मस्टर्ड कहते हैं, ठीक है। और क्या आ गया, गुड़हल, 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 ठीक है, गुड़हल आ गया है यानी कि हिबिस्कस हो गया है। गुड़हल के बाद आपके पास क्या आ जाएगा यहाँ पर, केचुआ है ना, यानी कि अर्थवॉर्म आ गया है। केचुए के बाद आपके कृमि आ जाते हैं यानी कि इंसेक्ट्स आ जाते हैं। हाइड्रा आ गया है, हाइड्रा और आदि, ठीक है। ये सारे के सारे क्या है, द्विलिंगी यानी कि बाइसेक्सुअल है। समझ गए? इतनी बात क्लियर सबको? बिना किसी डाउट के, बिना किसी डाउट के सबको क्लियर? चलो बहुत अच्छी बात है। अब आता है पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन, ठीक है। यहाँ जब आप 12th class में जाओगे तो ये पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन, ठीक है, ये क्या है, पूरा का पूरा एक चैप्टर है, ठीक है। ये क्या है, पुष्पी पौधे बोल दो या पादप, ठीक है, पादपों, ठीक है। चैप्टर का नाम क्या है 12th में, पुष्पी पादपों में लैंगिक प्रजनन, ठीक है। तो ये क्या है, ये आप पूरा का पूरा एक चैप्टर लोगे जब आप जाओगे 12th में, ठीक है। 10th में ये जरा सा आपको एक छोटा सा टॉपिक दे रखा है जिसको हम बिल्कुल उसी तरीके से समझाएंगे। चलो बहुत बढ़िया, इसको समझते हैं। तो अगर जब इसको समझते हैं तो समझने वाली सबसे बड़ी बात ये है कि भैया दो प्रकार के पौधे होते हैं। सबसे पहली चीज जो ये पादप जगत है, जो पादप जगत है, ठीक है, पूरा का पूरा चैप्टर है पादप जगत का आपकी अगली क्लास में, तो वहां पर आप जानोगे कि जो पादप जगत है वो दो भागों में वर्गीकृत है। एक आपका क्या है, अनावृत बीजी, ठीक है, अनावृत बीजी जिसको आप क्या बोलते हो, जिम्नोस्पर्म, ठीक है, एक तो ये आ जाता है। और दूसरा क्या आता है आपका आवृत बीजी, जिसको आपने क्या बोला, एंजियोस्पर्म, जिसको आपने क्या बोला, एंजियोस्पर्म बोला। तो पादप जगत को इन दो भागों में वर्गीकृत किया हुआ है। हम पादप जगत के बारे में नहीं पढ़ रहे हैं, सिर्फ यहाँ पर ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज है जिसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। तो अगर मैं किसकी बात करती हूँ, अगर मैं यहाँ अनावृत कहती हूँ, यानी कि अनावृत, इसका मतलब हुआ नहीं, ठीक है, मतलब नहीं means no, no means no. तो इसने कहा कि मेरे पास क्या है, ऐसे बीज हैं, मेरे पास ऐसे बीज हैं जिनका आवरण नहीं है। यहाँ पे क्या है, इसने कहा मेरे पास ऐसे बीज हैं जिनका आवरण नहीं है, या जो किसी आवरण से ढके हुए नहीं है, जो किसी आवरण से ढके हुए नहीं है। इसका मतलब इसके जो बीज होते हैं वो नग्न होते हैं, सिंपल सी बात है, इसके ऊपर कोई आवरण नहीं है, इसके बीज ढके हुए, वो ढके हुए नहीं होते, उगड़े हुए होते, खुले हुए होते हैं। फिर अगर मैं आवृत बीजी की बात कह रही हूँ तो ये कह रहे हैं भाई मेरे पास ऐसे बीज हैं जो ढके हुए हैं, बड़े सुंदर से हैं, ठीक है, इसके पास जो बीज होता है उसके पास आवरण मौजूद होता है। सबसे बढ़िया एग्जाम्पल आप किसका लोगे? मैं कहती हूं ये रहा आपका आम। अरे ये तो केला बन गया। नहीं, ये तो केला बन गया, हम बना रहे थे आम। ठीक है, ये रहा आपका मैंगो, सभी ने आम खाया है। ठीक है, अब इस आम को अगर हम काटते हैं तो अंदर हमें एक बीज नजर आता है, इसके अंदर एक बीज नजर आता है। तो यहाँ पर ये जो बीज है वो ये है, ठीक, और ये जो बाहर खाने वाला है वो इसका आवरण है। यानी कि भैया उसने साफ बता दिया कि इसके बीज के पास आवरण है, इसके बीज ढके हुए हैं। तो यहाँ पर हम किन की बात करेंगे? हम इन्हीं आवृत बीजी पौधों के बारे में बात करेंगे। ठीक है, हम यहाँ पर आवृत बीजी पौधों के बारे में बात करेंगे, लेकिन पुष्पी पौधों यानी कि जिनमें फूल खिलते हैं उनकी बात करेंगे। हम बात तो एंजियोस्पर्म की करेंगे, लेकिन किनकी? जिनके पास फूल हैं। सिंपल सी बात है, है ना। चलो आगे बढ़ जाते हैं। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर अगर नहीं, यहाँ पर आवृत बीजी में यहाँ पर जो इनके जननांग है, जब हम पुष्प की बात कर रहे हैं इनमें, ठीक है, इनमें जब हम पुष्पों की बात कर रहे हैं, ठीक है, तो पुष्पों की बात कर रहे हैं, यानी कि ये क्या है, ये पुष्पोभिद होते हैं। ठीक है, इनको हम क्या बोलते हैं? और पुष्पोभिद बोलते हैं, यानी कि इनके पास पुष्प होते हैं। तो इनके जो पुष्प होते हैं इनमें क्या होते हैं, इनके जननांग मौजूद होते हैं। जननांग कहाँ होते हैं? पुष्प में होते हैं। ठीक है, ये क्या है? अपुष्पोद्भिद। ठीक है, अनावृत बीजी, और आवृत बीजी क्या है? पुष्पोद्भिद। ठीक है, कि ये कह रहा है कि ना इसके पास बीज ढके हुए हैं, और अपुष्पोद्भिद यानी कि इनके पास पुष्प भी नहीं है, वो है आवृत बीजी, यानी कि इसका जो बीज है वो किसी आवरण से है, और वो पुष्पोद्भिद है यानी कि उसका जो पुष्प है वो मौजूद है वहां पर। ठीक है, इतनी बात क्लियर। चलो आ जाओ, अब बात करते हैं भाई, अगर हम एक पुष्प की बात करते हैं, सबसे आसान सी चीज समझो कि जब हम एक पुष्प के बारे में बात कर रहे हैं तो पुष्प की जो संरचना है, जो एक पुष्प की संरचना है यानी कि जो स्ट्रक्चर है उसका, वो क्या है? वो चार भागों से मिलके बना होता है। ठीक है, इसके पास क्या होते हैं? चार भाग होते हैं, और ये चारों भाग क्या है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन जो चार भाग है ना, ये दो चक्रों में क्या होते हैं, विभाजित होते हैं। ये चार भाग दो चक्रों में होते हैं। कैसे होते हैं ये? दो चक्रों में होते हैं, चार के चार भाग। ठीक है, कौन से दो चक्र होते हैं बता देती हूँ।
दो चक्र होते हैं। सबसे पहला होता है आपका सहायक अंग बोल दो या सहायक चक्र बोल दो, कोई दिक्कत नहीं है, जिसको हम क्या बोलते हैं, एक्सेसरी ऑर्गन, ठीक है, ये बोलते हैं। और दूसरा क्या होता है हमारे पास, दूसरा आपके पास क्या है, आवश्यक अंग, या फिर इसको आवश्यक चक्र बोल दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, जिसको हम असेंशियल बोलते हैं, असेंशियल ऑर्गन्स, मतलब कि जो बहुत ज्यादा जरूरी है। ओके, ठीक है। अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, हमने बोला चार भाग दो दो चक्रों में होते हैं, तो चार भाग क्या कि भैया दो यहाँ आएंगे और दो वहां आएंगे, ठीक है, भाग चार हो गए, 1 और 2 इधर, 1 और 2 इधर, ठीक है। तो भाई चक्र तो दो हैं, एक ये रहा और एक ये रहा, लेकिन भाग क्या हो रहे हैं इसके, चार हो रहे हैं, 1 2 3 4। तो चलो भाग समझते हैं, भाग क्या है। तो सबसे पहला भाग क्या आ जाएगा आपका, बाह्य दल, ठीक है, बाह्य दल आ जाएगा सबसे पहला। दूसरा क्या आ जाएगा आपका, हाँ दूसरा आ जाएगा आपका दल, ठीक है, दूसरा क्या आ गया, दल। अब अगर बाह्य दल की बात करें, ये संख्या में एक से ज्यादा है तो ये क्या कहलाएगा, यहाँ पर एक से ज्यादा है तो बाह्य दल पुंज कहलाएगा। क्या कहलाएगा, बाह्य दल पुंज, ठीक है, बाह्य दल पुंज। अब अगर हम दल की बात करते हैं, यहाँ पर अगर एक है तो बाह्य दल है, ये सिर्फ एक है तो, और संख्या में एक से ज्यादा है, ठीक है, 2 4 5 6 10 कितना है, तो यहाँ पुंज लग जाएगा, तो बाह्य दल पुंज हो जाएगा। फिर अगर मैं दल की बात करती हूँ तो सेम चीज यहाँ पर है, एक है तो दल है, और ये संख्या में एक से ज्यादा है तो यहाँ पे भी दल लग जाएगा, तो ये क्या कहलाएगा, हाँ दल पुंज। क्या कहलाया ये, दल पुंज कहलाया, ठीक है। फिर अगर यहाँ पर आवश्यक अंग की बात कर रहे हैं, यानी कि एसेंशियल ऑर्गन्स की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर ये जो एसेंशियल ऑर्गन्स हैं, यहाँ पर जो एसेंशियल ऑर्गन है वो कौन से हैं आपके, पहला आ जाएगा आपका जायांग, ठीक है, जायांग आ जाएगा पहला, और दूसरा क्या आ जाएगा आपका यहाँ पर, पुमंग। जायांग को क्या बोलते हो आप, हाँ गाइनेशियम, ठीक है, और पुमंग को क्या बोलोगे आप, एंड्रेशियम, ठीक है, ओके ना, क्लियर। अब यहाँ पर जो जायांग है वो क्या है आपका, मेल भाग है, यानी कि ये क्या है आपका, ये आपका नर भाग है, ठीक है, और ये क्या है आपका, मादा भाग है, ये क्या है, नर भाग है, और ये क्या है, मादा भाग है, ठीक है। चलो इतना समझे आप लोग।
ठीक है, चलो, है ना, इतनी बात समझ में आ गई है हमको। तो यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले अपने को एक बात और समझनी है। क्या समझनी है कि जो सहायक अंग होते हैं ये आकर्षक होते हैं। ठीक है, ये क्या होते हैं? आकर्षक होते हैं। ठीक है, आकर्षक होते हैं। और आकर्षक होने के साथ साथ इनको एक और काम करना होता है भाई, जो पुष्प होती है, पुष्प होता है उसकी रक्षा करना होता है। ठीक है, अगर ये आकर्षक नहीं दिखेंगे, सुंदर नहीं दिखेंगे, तो इनकी तरफ क्या है, दूसरे जो कीट है वो कैसे आएंगे? इंसान भी ऐसा है, जो चीज सुंदर होती है उसकी तरफ खिसक जाता है। तो भाई कीट मकोड़े भी तो ऐसे ही हैं, उनको सुंदर सुंदर फूल दिखाई देंगे तभी तो वो फूलों की तरफ जाएंगे। हाँ चलो फिर, और एज वेल एज उसकी क्या करते हैं, रक्षा का काम करते हैं। ठीक है, चलो अगर हम आवश्यक अंगों की बात करते हैं तो भाई ये बहुत ज्यादा जरूरी है, वरना इसके बिना क्या, इसके बिना इनकी संतति कैसे बनेगी, युग्मक कैसे बनेंगे। ठीक है, तो इनका अपना अलग रोल चलता है। चलो अब भाई क्या बोले, यहाँ पर हम एक चीज और कह सकते हैं कि जब किसी पुष्प में जायांग और पुमंग दोनों मौजूद होते हैं तो वो क्या कहलाते हैं, एक लिंगी कहलाते हैं, है ना। जब दोनों मौजूद हैं तो वो एक लिंगी है, और जब दोनों अलग अलग में मौजूद हैं तो वो एक लिंगी है, और जब दोनों एक में मौजूद हैं तो द्विलिंगी है। ठीक, ये दो चीजें यहाँ पे भी लागू हो जाएंगी। चलो फटाफट से एक काम करते हैं, एक फूल बना के देख लेते हैं और बताते हैं कि भाई जो फूल की संरचना है वो कैसी है। शुरुआत इसकी यहाँ से होती है। ये क्या होता है, पुष्पवृंत होता है। इस पुष्पवृंत के ऊपर क्या होता है, इस तरीके से एक संरचना निकली हुई होती है। ठीक है, ऐसे होती है। उसके बाद भाई मैंने क्या कहा, एक खूबसूरत सी इस तरीके से संरचना होती है पुष्प में। ठीक है, सभी को अपनी तरफ क्या करती है, वो ललचाती है, सुंदर सुंदर बनके। उसके बाद क्या होता है, यहाँ पर इस तरीके से क्या होता है, एक संरचना निकली हुई होती है। ठीक, और आखिर में क्या होता है, एक और बहुत सुंदर सी प्यारी सी संरचना होती है जो कुछ इस तरीके से बनी हुई होती है और बीच में सजी धजी बैठी हुई होती है फूल के। ठीक है, इस तरीके से ये हमारा क्या बन गया, एक फूल बन गया है। अब इस फूल के भागों के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले मैंने क्या बोला, ये क्या है, पुष्प वृंत है। क्या है ये, पुष्प वृंत। ठीक है, ये क्या है, पुष्प वृंत जो है ये पेड़ की टहनी के साथ जुड़ा हुआ होता है। ठीक, फिर हमारे पास ये हरा हरा सा भाग आ जाता है जो एकदम पत्ती के जैसा होता है, ऐसे करके, ऐसे करके आ जाता है। लेकिन उससे पहले एक और चीज आती है, ये क्या है, पुष्पासन। ठीक है, यानी कि पुष्प का आसन। ठीक है, कि पुष्प इसके ऊपर विराजा हुआ है। फिर ये क्या आ जाता है हमारा, ये आता है हमारा बाह्य दल। ये क्या है आपका, बाह्य दल। अगर संख्या में एक है तो बाह्य दल और एक से ज्यादा है तो बाह्य दल पुंज, जो मैंने अभी आपको बताया था। ठीक, फिर ये क्या आ जाता है आपका, दल आ जाता है, है ना। संख्या में एक है तो दल और एक से ज्यादा है तो पुंज लग जाएगा, यानी कि दल पुंज कहलाएगा। ठीक, उसके बाद ये पीले से रंग की संरचना आ जाती है, जहां मैंने बोला कि भाई ये क्या है, यहाँ बताया था, देखो कहाँ गया, ये रहा जायांग और पुमंग, ये दो चीज जो मैंने यहाँ पर समझाई थी। कहाँ चला गया, कहाँ चला गया, आपको समझाने के लिए मैंने कहीं बताया था। अरे बाप रे, कहाँ चला गया, कहाँ बताया था भाई, चलो कोई बात नहीं, कहीं तो बताया था लेकिन कोई बात नहीं, यहाँ तो बताया था, हाँ हाँ हाँ, चलो कोई बात नहीं, इसको हम ऐसे समझ लेते हैं कि भाई अगर ये क्या है, ये संख्या में एक है तो क्या है, पुंकेसर कहलाएगा। संख्या में एक है तो पुंकेसर, ठीक है, और ज्यादा है तो क्या, पुमंग, ठीक है, पुमंग है यानी कि एंड्रेशियम कहलाएगा, ठीक है, और स्टेमन है यानी कि पुंकेसर कहलाएगा। फिर हमारे पास ये सुंदर सी सजी धजी संरचना आती है जिसको हमने क्या बोला, स्त्री केसर बोला। स्त्री से ही पता चल रहा है ये फीमेल पार्ट है, है ना। इसको हम क्या बोलते हैं, अगर संख्या में एक है तो स्त्री केसर और ज्यादा है तो जायांग, ठीक है ना। जायांग क्या हो गया हमारा, गाइनीशियम हो गया, और स्त्री केसर है तो पिस्टल हो गया। ये वाली पिस्टल नहीं समझ लेना, ठीक है, ये वाली पिस्टल है। चलो अगर मैं बात करती हूँ कि भाई इसकी पुंकेसर की बात करती हूँ तो जो पुंकेसर है ये दो भागों से मिलके बना हुआ होता है। कैसे, ये रहा आपका पुंकेसर, ये दो भागों से मिलके बना हुआ है। ये वाला भाग ये क्या कहलाता है, तंतु, यानी कि फिलामेंट कहलाएगा। ये आपका फिलामेंट है। ये क्या है आपका, नर भाग है। ये पूरा का पूरा क्या है, नर भाग है ये, ठीक है, पूरा का पूरा नर भाग कहलाएगा। और ये वाला क्या है, परागकोश, जो परागकण होते हैं यहीं पे पाए जाते हैं, ठीक है ना। ये सारी चीजें जो है आप पुष्पी पादपों में लैंगिक प्रजनन को आगे चल के 12th class में पूरा पढ़ोगे डिटेल में, इसलिए इतना कंफ्यूजन वाली बात यहाँ नहीं, इतना सोचना भी मत। फिर मैंने क्या बोला, ये हमारा स्त्री भाग है, ठीक है। स्त्री भाग कैसा होता है, कुछ इस तरीके से होता है, ठीक है, इस तरीके से ये स्त्री भाग हो जाता है। ये स्त्री भाग है, ये तीन भागों से मिलके बना हुआ है, 1, 2 और 3। सबसे नीचे की बात करें तो यहाँ पे ओवरी आ जाती है, जिसको हम क्या बोलते हैं, अंडाशय बोलते हैं। हमने इसको क्या बोला, अंडाशय बोला। फिर बीच में ये लड़की है ना, तो ऑब्वियस सी बात है इसको अपनी बॉडी मेंटेन करने का बहुत शौक है, ठीक है, इसलिए ये पतली दुबली सी यहाँ पे एक संरचना पाई जाती है, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, वर्तिका, ठीक है, यानी कि स्टाइल, ठीक। और ये क्या है, वर्तिकाग्र, यानी कि स्टिग्मा। जो परागकण होते हैं वो यहीं पे इसी स्टिग्मा पे आके चिपक जाते हैं। ये एक चिपचिपी चिपचिपी सी संरचना होती है। यहाँ पर जानने वाली बात इतनी है, ये हमारा मादा भाग है, ठीक है, कंफ्यूजन कहीं से कहीं नहीं रखना है आप सबको। चलो बढ़िया। पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन के बारे में हम इतनी सारी बातें कर रहे हैं, ठीक है, कि भाई यहाँ पर बात कर रहे हैं पुष्पी पादप यानी कि ऐसे पौधे जो क्या करते हैं, लैंगिक जनन करते हैं। यहाँ पर मतलब नर और मादा युग्मकों की जरूरत होती है। ठीक है, ठीक है, नर में क्या आ जाते हैं, नर शुक्राणु आ जाएंगे, है ना, नर युग्मक, और मादा में क्या आएगा, मादा युग्मक आ जाएगा। ठीक है ना। चलो, यानी कि हम ऐसे पौधों के बारे में बात कर रहे हैं भाई जिनमें क्या हो रहा है, नर और मादा दोनों की जरूरत हो रही है। ये देखो, इसको समझो, आवृत बीजी एंजियोस्पर्म जिनको बोलते हैं हम, के जननांग पुष्प में अवस्थित होते हैं। और आप जो है पुष्प के विभिन्न भागों के विषय में पहले ही पढ़ चुके हैं, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया है, है ना, ये बाह्य दल, दल, पुंकेसर और स्त्री केसर। अब पुंकेसर और स्त्री केसर क्या है, वो जनन भाग है पुष्प के, ये भी हम बता चुके हैं। यहाँ पर अब एक सवाल आता है, यहाँ पर एक सवाल आता है जो मैंने यहाँ लिखा है कि भाई जो पंखुड़ी है और बाह्य दल है, इनके क्या कार्य हो सकते हैं। ठीक है, ये इसलिए लिखा है क्योंकि ये जो सवाल है बहुत बार एक नंबर में आ जाता है, 1 मार्क में पूछा जा सकता है कि भाई इनके क्या काम है। ठीक है, कि भाई पंखुड़ी यानी कि ये जो पंखुड़ी है, है ना, और क्या है आपका ये जो बाह्य दल है ये वाला, इन दोनों के क्या काम है। तो भाई बाह्य दल क्या काम कर रहा है, जो पंखुड़ियां है ना इसको ऐसे समेट के रख रहा है, इसको समेट के रख रहा है कि भाई कहीं से कहीं तक पंखुड़ियों को कोई नुकसान ना हो जाए। और जो हमारी पंखुड़ियां हैं यानी कि जो दल है वो क्या कर रहा है, वो क्या करेगा, कीटों को अपनी तरफ आकर्षित करेगा, जिसकी वजह से क्या होगा, पॉलिनेशन होगा, है ना, कि भाई दूसरे कीट आके बैठेंगे, है ना, दूसरे के जो परागकण है वो लेकर आएंगे। ठीक है, देखो इस तरीके से मैंने बताया था ना, वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय तीन स्त्री केसर में आ जाते हैं। ये आपका बाह्य दल है, ये पंखुड़ी है, ठीक है, ये परागकोश और तंतु दो चीजें यहाँ आ गई हैं आपके, जिसे हमने पुंकेसर बोला। और यहाँ पर ये बीजांड है जहां पर क्या होता है, मादा युग्मक पाया जाता है। ये क्या है आपका बीजांड, ये क्या है, यहाँ पर मादा युग्मक पाया जाता है, मादा युग्मक यहीं पे होता है। जो सब कुछ आप एक्सप्लेनेशन में पूरे तरीके से आप आगे बड़ी क्लास में पढ़ोगे। ठीक, चलो अब फूल के प्रकार में ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ फूल के प्रकार क्या है भाई, एक लिंगी और द्विलिंगी। ठीक है, ये बता चुके हैं ऑलरेडी हम। चलो एक और चीज आती है यहाँ पे, बीज का निर्माण की क्रिया आ जाती है। तो यहाँ पर क्या होता है, जो परागकोश होते हैं उसमें परागकण बनते हैं, हवा, पानी या जंतु द्वारा उसी फूल के वर्तिकाग्र यानी कि हम स्वयं परागण यानी कि सेल्फ पॉलिनेशन की बात हो रही है यहाँ पर, या दूसरे फूल के वर्तिकाग्र यानी कि पर परागण यानी कि क्रॉस पॉलिनेशन।
बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार आ जाता है कि भाई ये स्वपरागण और परपरागण के बीच में अंतर स्पष्ट कीजिए। 5 नंबर में सवाल बहुत बार फंस जाता है ये, ठीक है। यहाँ पर क्या बोला कि जो परागकोश में परागकण बन रहे हैं वो इनमें से किसी के भी द्वारा जो है या तो अपने ही पुष्प के वर्तिकाग्र पर, कि अगर मैंने बोला कि ये क्या है, ये एक पुष्प है, ठीक है, ये एक पुष्प है, इसी में क्या है, ये नर भाग भी है, तो यहाँ से क्या होगा, यहाँ से उड़ के उड़ के उड़ के उड़ के इसमें आ जाएंगे। या फिर मैंने क्या बोला कि ये नर भाग है और ये क्या है, एक मादा भाग है, अब यहाँ से उड़ के यहाँ, यहाँ से उड़ के यहाँ से उड़ के यहाँ आ जाएंगे। तो अगर अपने में गया तो क्या है, स्वपरागण है, मतलब स्वयं मतलब हमारा अपना, और दूसरे में गया तो पर यानी कि दूसरा, है ना, कहते हैं ना पराई, पराई स्त्री, है ना, तो वो क्या, पराई मतलब पर, दूसरी, ठीक है ना। अब परागकण से एक नलिका विकसित होती है जो वर्तिकाग्र से होते हुए बीजांड तक पहुंचती है। कौन सी नलिका की बात हो रही है यहाँ पर? यहाँ एक नलिका बनती है यहाँ, जो कहाँ तक पहुंचती है, इस बीजांड तक पहुंच जाती है, ठीक है। अंडाशय के अंदर नर व मादा युग्मक का निषेचन होता है, जो मैंने बताया था। अंडाशय क्या बताया था मैंने कि ये क्या है आपका, ये अंडाशय है, ये यहाँ पर क्या है, नर और मादा युग्मक का संलयन होता है, मतलब निषेचन होता है। जो नर युग्मक होता है वो इस नलिका से होते होते यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ जगह मिलती है उसको, यहाँ से आता है और इसके अंदर पहुंचता है और निषेचन की क्रिया करता है, ठीक है। अब युग्मनज विभाजन में विभाजन होकर भ्रूण का निर्माण कर लेता है और बीजांड से एक कठोर आवरण विकसित होकर क्या होता है, बीज में बदल जाता है। फिर अंडाशय क्या होता है, फल में बदल जाता है और फूल के अन्य भाग झड़ जाते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, बहुत बार एक नंबर में आ जाता है कि अंडाशय किस में बदल जाता है। चलो वेरी गुड, आगे बढ़ जाते हैं। फिर एक और चीज आती है भाई, अंकुरण क्या होता है। हम लोग बहुत बार पूछते हैं, बहुत बार बात करते हैं अंकुरण हो रहा है, तो अंकुरण होता क्या है, है ना। हम जैसे बात करते हैं कि अंकुरण क्या होता है, तो क्या बोलोगे भाई अंकुरण क्या होता है? कि जो बीज होता है, है ना, तो बीज है या भावी पौधा है, ठीक है, भ्रूण जो उपयुक्त परिस्थितियों में नवोभित में विकसित होता है, इस प्रकार का जो प्रक्रम है यानी कि प्रोसेस है, उसको अंकुरण कहते हैं। मतलब कि जो बीज है या जो भ्रूण है वो क्या हो रहा है कि उसको कुछ उसकी फेवरेबल कंडीशंस मिल रही हैं, जो कंडीशन वो चाहता है वो मिल रही हैं, मिलते ही वो एक नए पौधे में क्या हो रहा है, विकसित हो जा रहा है। और इस प्रोसेस को आप क्या नाम दे रहे हो, अंकुरण बोल रहे हो। देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान दे लेना इसको, मैंने बताया है मोस्ट इंपॉर्टेंट, बहुत बार ये सवाल आपका फंस जाता है, तो इसको आप देख लीजिएगा एक बार। चलो फिर आ जाता है मानव जनन, यानी कि अभी तक हमने बात करी थी, चलो इससे पहले ठीक है मानव जनन के बारे में हम बात करेंगे, लेकिन अभी तक हम किसके बारे में जनन बात कर रहे थे, हम पुष्पों के बारे में बात कर रहे थे कि पुष्पों में किस तरीके से जनन होता है। अब किसके बारे में बात करेंगे भैया, मानव के बारे में बात करेंगे। भाई मानव को तो जनन की जरूरत है, जनन क्यों होता है, अपनी क्या जो हमारी क्या है, क्या बोलेंगे उसको, हमारी पीढ़ी है, है ना, जो हमारी पीढ़ी है उसको क्या करना है, उसको भी तो हमें आगे बढ़ाना है, है ना, उसको भी तो आगे बढ़ाना है। अगर आप जनन नहीं करोगे, ठीक है, तो भाई जो हमारी पीढ़ी है वो तो यहीं पे क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी, आगे कैसे बढ़ेगी, है ना। जो हम हैं, हमसे हमारे बच्चे हैं या हमारे माँ बाप हैं, हमारे माँ बाप से हम हैं, हमारे माँ बाप के माँ बाप हैं, उनके माँ बाप के माँ बाप हैं, तो हम कहते हैं ना पीढ़ी दर पीढ़ी, है ना, कि भाई क्यों इंसान चाहता है उसके बच्चे हो, क्योंकि उसका जो घर है उसका घर आगे बढ़े, इसीलिए चाहता है। वरना भाई इसी अगर जनन नहीं होगा तो हमारे देश की जनसंख्या आगे कैसे बढ़ेगी, है ना। ठीक है, तो जनसंख्या बढ़ने का क्या कारण है भाई, यही जनन का कारण है। ठीक है, इसी जनन की वजह से जनसंख्या इतनी आगे बढ़ रही है, है ना। चलो फिर तो मानव जनन यानी कि हम किसकी बात कर रहे हैं, ह्यूमन रिप्रोडक्शन की बात कर रहे हैं। ये क्या आपका ह्यूमन रिप्रोडक्शन। ठीक है, यहाँ देखो समझने वाली बात ये है कि यहाँ पर जो है क्या हो रहा है, तो यहाँ पर हम जो ह्यूमन है, ठीक है, या जो इंसान है, इसका क्या हो रहा है, सेम टाइप की जो संतति है वो क्या बन रही है, बार बार बन रही है। ठीक है, बार बार बन रही है। उनका जो अनुवांशिक पदार्थ है वो सेम है, लेकिन उनमें विभिन्नताएं हैं। सेम है लेकिन विभिन्नताओं के साथ। हम अपने माँ बाप जैसे दिखते हैं लेकिन बिल्कुल उनके जैसे नहीं होते। हम में गुण अलग अलग होते हैं, हमारी आवाज़ अलग है कि अगर मेरे बाल ऐसे हैं तो ज़रूरी मेरी मम्मी के बाल भी ऐसे हो। मेरी मम्मी के बाल बहुत ज़्यादा कर्ली हैं, मेरी मम्मी के बाल। वहीं अगर मेरी बहन की बात करूँ तो मेरे बाल तो हल्के फुल्के कर्ली हैं, तो मेरी अगर मैं अपनी बहन की बात करती हूँ उसके बाल बिल्कुल स्ट्रेट है। तो ये क्या विभिन्नताएं हैं भाई, हम हैं तो एक ही माँ बाप के, लेकिन फिर भी हम में क्या है, डिफरेंस है। ठीक है, चलो, अरे यहाँ से इसको मिटा देते हैं भाई, लो, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम क्यों करते हैं जनन, अपने परिवार को आगे बढ़ाने के लिए। यहाँ लिख देते हैं परिवार को क्या करने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए, है ना भाई। छोटा परिवार सुखी परिवार, हम दो हमारे दो, बहुत टैगलाइन चलती है, है ना। सबने सुनी होगी, सरकारी हॉस्पिटल्स में चले जाओ वहां बड़े बड़े अक्षरों में लिखा होता है हम दो हमारे दो। चलो आगे बढ़ते हैं। फिर आता है जनन तंत्र। अगर हम मानव जनन की बात करें तो ऑब्वियस सी बात है जनन तंत्र के बारे में आपको पता होना चाहिए, यानी कि हम बात कर रहे हैं रिप्रोडक्टिव सिस्टम की। किसकी बात कर रहे हैं हम? रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में बात कर रहे हैं। तो भाई जनन की बात कर रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है सिर्फ दो ही जनन तंत्र हैं, है ना। कौन से हैं? एक मादा और एक नर। यहाँ आ गया नर जनन तंत्र, ठीक है, यानी कि मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम जिसको हम बोलते हैं, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। और दूसरा क्या जाएगा आपका? मादा जनन तंत्र, मादा जनन तंत्र यानी कि फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। ठीक है, दोनों का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है हमारे शरीर में। ठीक है, ये दोनों ही चीजें क्या है, एक नर को एक मादा से अलग बनाती हैं कि भाई नर है तो भाई हम जान सकते हैं नर है इसलिए मादा है, और मादा है इसलिए नर है, क्योंकि दोनों ही एक दूसरे के बिना क्या है, अधूरे हैं, है ना। क्योंकि इन दोनों के बिना ही भाई जनन की प्रोसेस पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि नर से हमें क्या मिलते हैं, शुक्राणु मिलते हैं, और मादा से क्या मिलता है, अंडाणु मिलते हैं। और यही डिसाइड करते हैं दोनों मिलके कि भैया लड़का करना है या लड़की करना है। हम डिसाइड नहीं करते, ये दोनों मिलकर डिसाइड करते हैं। समझिए बात को। चलो, सबसे पहले बात हम किसकी करते हैं भाई, नर जनन तंत्र के भाग और संरचना के बारे में। तो सबसे पहले जो नर जनन तंत्र में आता है वो आता है वृषण कोश, यानी कि जो सबसे बाहर की संरचना होती है इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से ये क्या होता है, वृषण कोश होता है लड़कों में, जो कि उनके शरीर से बाहर पाया जाता है। ठीक है, ये क्या है, वृषण कोश है आपका, है ना। फिर हमारे पास क्या आता है, एक जोड़ी क्या आता है, वृषण यानी कि टेस्टिस, जो इसके अंदर कुछ इस तरीके से मौजूद होती है वृषण कोश में। ठीक है, इस तरीके से मौजूद होती है। तो ये क्या है आपकी, ये आपके वृषण है यानी कि टेस्टिस है। फिर आते हैं एक जोड़ी अधिवृषण, यानी कि जो वृषण होते हैं अगर इसके अंदर देखा जाए तो यहाँ पर एक इस तरीके से यहाँ पर एक टोपीनुमा संरचना होती है जो अधिवृषण कहलाती है। ये दोनों तरफ होती है। यहाँ क्या काम होता है, यहाँ पर ये जो क्या है, स्पर्म्स बनते हैं वो यहाँ पर स्टोर होते हैं। फिर यहाँ से नलिका निकली हुई होती है जो इस तरीके से बॉडी के अंदर जा रही होती है। ठीक है, फिर एक जोड़ी शुक्रवाहिनी यानी कि जिसको हम वास डेफरेंस बोलते हैं। शुक्र किसको बोला गया है यहाँ पर, शुक्र होता है भाई क्या, शुक्राणु। ठीक है, तो ये जो जोड़ी शुक्रवाहिनियां हैं, ठीक है, क्या काम करे, शुक्राणुओं को लेके जाने का काम करती है। कहाँ से लेके जाने का, यहाँ से पीनस तक, यानी कि जो शिश्न होता है वहां तक। फिर आपके पास आता है मूत्र मार्ग यानी कि यूरेथ्रा आ जाता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है भाई यूरेथ्रा, ऑब्वियस सी चीज है ना। यहाँ पे क्या है, मूत्र मार्ग यानी कि जहां से यूरिन आपका पास हो रहा है। फिर आपके पास आता है लास्ट में मोस्ट इंपॉर्टेंट शिश्न यानी कि जिसको हम पीनस बोलते हैं। तो ये जो शुक्रवाहिनियां हैं ये क्या काम करती हैं, ये जो स्पर्म्स होते हैं उसको यहाँ तक ले जाने का काम करती हैं। ठीक है, ये इसको जो शुक्र होते हैं, शुक्रवाहिनियां क्या काम कर रही है, जो स्पर्म्स हैं यानी कि क्या है, शुक्राणु है, उनको यहाँ तक ले जाने का काम करती है। और ये जो पेनिस है, ये जो पीनस है, ये पीनस क्या काम करता है, ये जो मादा होती है उसके शरीर के अंदर जाके यहाँ जो शुक्राणु बनते हैं, यहाँ जो शुक्राणु बनते हैं उसको मादा के शरीर के अंदर क्या कर देता है, छोड़ देता है। कौन करता है, पीनस करता है। ठीक है, फिर लास्ट में सहायक जनन ग्रंथियां आ जाती हैं जो यहाँ बहुत सारा काम करती हैं कि भाई यहाँ पे जो स्पर्म बन रहे हैं उनकी खुशबू कैसी होगी, उनका टेक्सचर कैसा रहेगा, कलर कैसा रहेगा, ये सब का सब कौन डिसाइड करते हैं? यही जो जनन ग्रंथियां होती हैं यही करती हैं डिसाइड। ठीक है, तो भाई हमने क्या बोला, जनन कोशिका उत्पादित करने वाले अंग एवं जनन कोशिकाओं के को निषेचन के स्थान तक पहुंचाने वाले अंग संयुक्त रूप से नर जनन तंत्र बनाते हैं, ये सारे के सारे। फिर सबसे पहले क्या आता है, वृषण आता है। तो कोशिका अथवा शुक्राणु का निर्माण वृषण में होता है। यह उदर गुहा के बाहर वृषण कोश में स्थित होते हैं। ठीक है, यानी कि क्या हमारे जो बॉयज होते हैं तो बॉयज में उनके शरीर से बाहर कुछ इस तरीके से मौजूद होते हैं ये वृषण कोश जो होते हैं, है ना। इसका कारण यह है कि शुक्राणु उत्पादन के लिए आवश्यक ताप शरीर के ताप से कम होना चाहिए। ठीक है, अब वृषण ग्रंथि टेस्टोस्टेरोन हार्मोन उत्पन्न करती है। ठीक है, जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है ये बहुत इंपॉर्टेंट काम करता है। क्या काम है कि भाई शुक्राणु का उत्पादन का नियंत्रण यानी कंट्रोल करना कि कहीं ज्यादा कम तो नहीं हो रहा है। और लड़कों में यौवनावस्था परिवर्तन यानी कि क्या है, एडोलसेंस के बारे में कि जो लड़कों में चेंजेस आते हैं जैसे जैसे वो 12-13 साल से ऊपर के होने लग जाते हैं, चेस्ट पे बाल आना, शरीर पे बाल आना, आवाज़ भारी होना, मूछें आना, दाढ़ी आना, ये सारी की सारी चीज़ें। ठीक है, फिर आती है शुक्रवाहिनी, जिसके बारे में मैंने अभी बात की थी। तो शुक्रवाहिनी देखो क्या काम कर रही है, ये कह रही है उत्पादित शुक्राणुओं का मोचन शुक्रवाहिका के द्वारा होता है। ये शुक्रवाहिकाएं मूत्राशय से आने वाली नली से जुड़कर एक संयुक्त नली बना लेती है। फिर मूत्र मार्ग, ये मूत्र और वीर्य दोनों के बाहर जाने का मार्ग है, यानी कि ये जो मूत्र मार्ग है, यूरेथ्रा है, ये सेम है मेल्स में, लड़कों में, कि यहाँ से मूत्र और वीर्य दोनों जो है सेम एक ही जगह से जाएगा, अलग अलग पाथ नहीं है। बाहरी आवरण के साथ इसे शिश्न कहते हैं, यानी कि जो बाहर की तरफ होता है, ठीक है, शिश्न, ठीक है, उसे क्या बोलेंगे हम, पीनस कहते हैं। अब संबंधित ग्रंथियां, मैंने क्या बोला जो हेल्प करती हैं कि भाई शुक्राशय ग्रंथि तथा प्रोस्टेट ग्रंथि अपने क्या स्राव शुक्रवाहिनी में डालते हैं। इससे क्या होता है, जो शुक्राणु है तरल माध्यम में आ जाते हैं, है ना, माध्यम उन्हें पोषण प्रदान करता है यानी न्यूट्रिशन दे रहा है, उनके स्थानांतरण यानी कि ट्रांसफर में सहायता कर रहा है। शुक्राणु तथा ग्रंथियों का स्राव मिलकर वीर्य बनाते हैं, ठीक है, जिसको हम सीमेन बोलते हैं, सीमेन। चलो वृषण कोश देखो कुछ इस तरीके से है, ठीक है। ये वाला जो हिस्सा होता है बाहर का, ये क्या है आपका, वृषण कोश कहलाता है। ये क्या है आपका, ये शिश्न है, यानी कि जो पीनस है, ठीक है। और क्या है, मैंने बताया था ना कि इस तरीके से जो ये टेस्टिस है, टेस्टिस के ऊपर कुछ इस तरीके से ये बना हुआ जो होता है, ये आपका क्या है, अधिवृषण है। ये पतला सा यहाँ पर ये क्या है, मूत्र मार्ग भी यही है, और यहीं से क्या होता है, जो आपके स्पर्म है यहीं से बाहर आते हैं, दोनों चीजें यहीं से होती हैं, है ना। चलो आगे बढ़ जाते हैं। सबसे एक और इम्पोर्टेंट चीज आती है भाई, शुक्राणु की संरचना के बारे में बात आ जाती है, उसको जान लो जरूरी है कि भाई शुक्राणु कैसे होते हैं, कुछ इस तरीके से होते हैं, अभी तो मैं रफली ऐसे बना दे रही हूँ, ठीक है। कुछ इस तरीके से शुक्राणु पाया जाता है। यहाँ पर एक्रोसोम होता है, ठीक है, यहाँ पर केंद्रक होता है, यहाँ पर इसका माइटोकॉन्ड्रिया होता है, ठीक है। ये सारी की सारी चीजें ना आप 12th class में जाके बिल्कुल एक बढ़िया तरीके से पढ़ोगे, इसलिए मैं रफली एक बार समझा दे रही हूँ ताकि आप लोगों को कंफ्यूजन ना हो। ये तीन हिस्सों में बटा होता है, एक तो सिर में, एक नेक में और एक टेल में, ठीक है। यानी कि तीन पार्ट है, एक हेड पार्ट हो गया है, एक मिडल पार्ट हो गया है, एक टेल पार्ट हो गया है, जो मैं अभी बताऊंगी। ये एक्रोसोम होता है, ये एक्रोसोम में एंजाइम होता है जो क्या करता है, अंडाणु को विभेदित करने का काम करता है। ये केंद्रक है यहाँ पर, जिसके अंदर क्या होता है, आपका आनुवंशिक पदार्थ होता है। ये माइटोकॉन्ड्रिया है, ये माइटोकॉन्ड्रिया क्या काम करता है, इसको एनर्जी देने का, कि भाई ये गति कर सके, जल्दी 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 अंडाणु तक पहुंच सके, ठीक है। और जो टेल है वो क्या करती है, टेल ऐसे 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 हिलती है और इसको स्पीड देती है। देखो सिर है, मध्य भाग है और पूंछ है, ये तीनों की तीनों चीजें क्या है, शुक्राणु का क्या है, भाग होते हैं, ठीक है। सिर है, मध्य भाग है और ये टेल आ गई है ना। चलो अब बात करते हैं स्त्री जनन तंत्र के बारे में, ठीक है। स्त्री जनन तंत्र के बारे में जब हम बात कर रहे हैं तो ये प्रक्रिया के अतिरिक्त भी बहुत सारे काम करती है, ठीक है। जैसे कि क्या कर रही है, जैसे कि यहाँ पर निषेचन भी होता है। भाई निषेचन की क्रिया कहाँ होती है, एक औरत के शरीर के अंदर होती है, मर्द में तो नहीं होती है। भ्रूण का विकास यानी कि जो बच्चे का विकास होता है वो भी एक मादा के शरीर में होता है। गर्भधारण भी मादा ही करती है, पुरुष नहीं करता है, ठीक है। और फिर दुग्धन यानी कि जो अपने बच्चे को दूध पिलाती है वो कौन है, वो भी मादा ही है, है ना। और इसी के अनुसार स्त्री जनन में निम्न भाग हैं। कौन कौन से भाग आ जाते हैं पढ़ेंगे हम। चलो सबसे पहले क्या आता है, एक जोड़ी अंडाशय यानी कि ओवरीज आ जाती हैं। अभी इसके संरचना देखेंगे तब समझ में आएगा आपको। फिर वाहिनी तंत्र यानी कि डक्ट सिस्टम आता है। फिर आपका गर्भाशय यानी कि यूटेरस आता है, योनि यानी कि वजाइना आती है, स्तन ग्रंथियां आती हैं और वॉल्व आती है, ठीक है। ये क्या है आपके, ये स्त्री जनन तंत्र का भाग है, ठीक है। देखो ये क्या है आपका, ये हमारे शरीर का ऊपर का भाग है। सिर्फ नीचे का जो ये भाग होता है, ये जो कमर का भाग होता है, कमर के भाग से नीचे इतने पोर्शन में सोचो ये वेजाइना है, इतने से पोर्शन में इतना सा होता है हमारा मादा जनन तंत्र। आप सोच के देखो कितना सा है मादा जनन तंत्र, यहाँ पर जरा सा होता है और इतनी सी जगह में क्या है, सारा खेल हो जाता है, सारा काम हो जाता है कि बच्चा भी यहाँ बन जाता है, ठीक है, पैदा होके बाहर भी आ जाता है सिर्फ इतनी सी जगह में। क्योंकि इससे ऊपर तो ये हमारा तो पेट आ गया है ना, इतना यहाँ तो खाना डाइजेस्ट हो रहा है ना, इससे ऊपर हमारे यहाँ पे लंग्स वगैरह यहाँ सब कुछ आ गए। ये देखो ये क्या है आपका, ये लीवर आ गया है, ये आपका स्टमक आ गया है, ये आपके इंटेस्टाइन आ गए हैं, है ना, ठीक है ना, ये आपके लंग्स हैं देखो यहाँ तक। चलो समझते हैं इसको, संरचना बना के देखते हैं, जल्दी समझ में आएगी आपको, है ना। तो मैंने क्या बोला कि यहाँ पर ये संरचना कुछ इस तरीके से होती है, देखो रफ बना रही हूँ डायग्राम एक बार, ठीक है, इसलिए इसको ज्यादा वो मत करना, रफली समझो बस इसको, ठीक है ना। ये इस तरीके से क्या होती है, एक मादा संरचना होती है। तो हमने क्या बात करी थी कि यहाँ पर क्या है हमारे पास, एक जोड़ी अंडाशय है, है ना। क्या है हमारे पास, ये रहा हमारा अंडाशय। यहाँ क्या होता है, <coughs> यहाँ अंडे बनते हैं, एग बनता है। ये क्या है, ये फिम्ब्री कहलाती है, फिम्ब्री, ठीक है। ये कुछ एक मेम्ब्रेन से जुड़ी हुई होती है, इससे ऐसे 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 करती रहती है ये। जैसे यहाँ से एक अंडा निकला, ये फटक लपक लेती है उसको, ठीक है, एकदम लपक के उसको अंदर ले लेती है, ठीक है। फिर ये क्या आती है आपकी अंडवाहिनी आती है, अंडवाहिनी यानी कि फेलोपियन ट्यूब कहलाती है ये, ठीक है। फिर आपका ये वाला भाग क्या आता है, हाँ ये वाला भाग क्या है आपका, क्या है, गर्भाशय, ठीक है। ये भाग क्या है, गर्भाशय है, ठीक है ना, ओके। यहाँ क्या आ जाती है आपकी, हाँ वेजाइना यानी कि योनि आ जाती है, ठीक है। कुछ चीजें हैं, सिर्फ आपको यही जानना है, अभी ज्यादा कुछ नहीं जानने की जरूरत है, सिर्फ ये जानने की जरूरत है कि यहाँ पर अच्छा होता क्या है। यहाँ पे होता क्या है एक्चुअली में कि जब जो पीनस होता है, ठीक है, यहाँ पर हमारे वेजाइना के कांटेक्ट में आता है तो क्या करता है, ये यहाँ पे स्पर्म छोड़ने का काम करता है, ठीक है। ये क्या है, स्पर्म्स छोड़े। अब यहाँ का जो मीडियम होता है, नेचर होता है, वो कैसा है, एसिडिक होता है, अम्लीय होता है। तो अगर यहाँ पर एक बार में करोड़ों, मान के चलो मैं सपोज करें करोड़ों यहाँ पे आपके स्पर्म्स आ रहे हैं, शुक्राणु आ रहे हैं, तो उनमें से भाई बहुत सारे तो तभी के तभी मर जाते हैं, क्योंकि यहाँ जो मीडियम है वो कैसा है, एसिडिक है यानी कि अम्लीय है। फिर ये हमारा क्या है, ये गर्भाशय है, गर्भाशय है। यहाँ पे तीन लेयर्स होती हैं, तीन लेयर्स होती हैं इस तरीके से यहाँ पे, ठीक है, तीन लेयर से बना हुआ होता है ये, ठीक है। ये तीनों के तीनों लेयर्स के अपने अलग अलग काम है, एक लेयर, दो लेयर, तीन लेयर, जिनके बारे में आप आगे चल के बहुत ज्यादा पढ़ोगे। एंडोमेट्रियम, मायोमेट्रियम, ये सारी की सारी जो है आप आगे चल के पढ़ोगे 12th class में। इनके बारे में इतना मत जानो, सिर्फ इतना जानो कि ये जो गर्भाशय होता है तीन स्तरों से मिलके बना हुआ होता है, इतना जानो, सिंपल सी चीज है।
अब यहाँ पे शुक्राणु आए, यहाँ से आए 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 आए, अब ये इन्होंने ये वाला रास्ता चुना, ठीक है। अब ऐसा होता है कि हर महीने एक अंडा निकलता है, चाहे वो इस वाले अंडाशय से निकलेगा चाहे इस वाले से। ऐसा नहीं है कि एक महीने में दो बार निकल आएगा, नहीं, एक महीने में सिर्फ एक ही निकलेगा, दूसरा जो है दूसरे महीने में निकलेगा, ठीक है ना। यहाँ से ये आए, यहाँ पहुंचते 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 यहाँ से ये 200 से 300 या 400 रह जाते हैं बस, कभी कभी 250 भी रह जाते हैं, ठीक है। डिपेंड करता है कि यहाँ पर उनको कौन से मीडियम मिलते जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ जो सेल्स है ना उनको क्या लगता है कि बाहर से कुछ क्या आ रहे हैं, फॉरेन पार्टिकल्स आ रहे हैं ना, कि बाहर से कुछ अनवांटेड चीजें आ गई हैं, बॉडी को ये लगने लग जाता है। तो वो क्या करती है, ऐसे मीडियम बना देती है कि जहां पर क्या होता है इनके बचने के चांसेस कम हो जाते हैं। करते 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 यहाँ पहुंचे, यहाँ से क्या निकला, एक अंडा निकला, ठीक है। यहाँ से अंडा निकला, इन्होंने पकड़ लिया, ये अंडा यहाँ पहुंचा, यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ पहुंच गया। तुम्बी का रीजन होता है, तुम्बी का रीजन होता है यहाँ पर, तुम्बिका, जहां पे क्या होता है, ये जो स्पर्म है और ये जो अंडा है, इन दोनों का क्या होगा, संलयन होगा, ठीक है। यानी कि यहाँ पे क्या हो रहा है, निषेचन की क्रिया होगी यहाँ तुम्बिका रीजन में, याद रखना। अगर सवाल आता है कि कहाँ पर इनका निषेचन होता है, क्या जवाब दोगे, तुम्बिका में होता है। ठीक है। अब इनका यहाँ हो गया, यहाँ से आएंगे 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 और क्या होंगे, यहाँ पर क्या करेगा ये, यहाँ पे आके चिपक जाता है इसकी वॉल पे, ठीक। उसके बाद धीरे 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 करके जब अब भाई ये कंसीव तो कर ही लिया है जो मादा है, तो ये बच्चा बन जाएगा और फिर यहाँ से ये बीच में इस तरफ आ जाएगा गर्भाशय में, यहाँ पे ये होता है, ठीक है। तो ये क्या है, स्त्री जनन तंत्र में ऐसे काम चलता है। फिर जब बच्चा पूरा बन जाता है तो यही वो योनि मार्ग है जहां से बच्चा क्या करता है, बाहर की तरफ आ जाता है। 12th class में आके आप सब कुछ पढ़ोगे, सब कुछ प्रजनन जो हो रहा है कैसे हो रहा है सब पढ़ोगे, ठीक है। यहाँ पर जानने वाली चीज यही है, तो यही जान लो बस। हर एक अंडाशय बाहर की ओर एक पतली जनन एपिथेलियम स्तरित होता है। अंदर अंडाशय पीठिका होती है जिसे दो भाग कहते हैं, यानी कॉर्टेक्स परिधीय और केंद्रीय मेडुला। अब अंडाशय के मेडुलरी भाग में अनेक अंडाकार गोल संरचनाएं बिखरी हुई होती हैं, उन्हें प्राथमिक पुटिकाएं या अंडाशय पुटिकाएं कहते हैं। ये परिपक्व होने पर ग्राफियन फॉलिकल बनाती हैं। ये सारी चीजें भी आप आगे चल के पढ़ोगे, सिर्फ मैंने लिख दी थी कि आपको समझ में आ जाए कि अच्छा क्या होता है, ठीक है। यहाँ पे आपकी अंडवाहिनी आ जाती है। अंडवाहिनी क्या काम करती है, जो अंडा बनता है, अंडवाहिनी जो अंडा बनता है ना, उसको लाने का काम करती है। इसी में और साथ साथ क्या होता है, जो शुक्राणु होता है वो भी यहीं पे आके क्या करता है, इसी अंडे के साथ मिलता है, अंडे से क्या करता है, मिलता है, ठीक है। यही अंडवाहिनी में, ये आपकी अंडवाहिनी ये रही, ठीक है। यहाँ से अंडा निकला, यहाँ पहुंचेगा, यहाँ से जो स्पर्म आएगा वो यहाँ मिलेगा।
चलो अब पढ़ लेते हैं कि इसमें क्या क्या खेल होता है। तो भाई यहाँ क्या है कि अंडाशय, तो मादा युग्मक अथवा जो अंड होता है, कोशिका निर्माण अंडाशय में होता है, जो मैं ऑलरेडी आपको सब कुछ अभी बता चुकी हूँ। लड़की के जन्म के साथ ही अंडाशय में हजारों अपरिपक्व अंडे होते हैं, हजारों नहीं होते भाई, लाखों होते हैं, ठीक है। तो यहाँ क्या है, लाखों। फिर यौवन आरंभ पर इनमें से कुछ अंडे जो है परिपक्व होने लग जाते हैं। जैसे जैसे जो है लड़की मैच्योर होती जाती है, उसके जो एक एक एग है ये ऐसे करके कई सारे जो एग्स हैं वो मैच्योर होना शुरू कर देते हैं। दोनों में से एक अंडाशय द्वारा हर महीने एक परिपक्व, मैंने क्या बताया, एक महीने में एक ही निकलता है सिर्फ, उत्पन्न किया जाता है। अंडाशय एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन भी उत्पन्न करता है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल है अंडाशय का, यानी कि ओवरी का। फिर अंडवाहिका आ जाती है, जिसको हमने क्या बताया, फेलोपियन ट्यूब बताया मैंने, ठीक है। अंडाशय द्वारा उत्पन्न अंड कोशिका को गर्भाशय तक लाने का काम करती है। अंड कोशिका व शुक्राणु का जो निषेचन होता है यहाँ पर होता है, यही बताया था मैंने अभी, है ना। फिर आ जाता है आपका गर्भाशय, ये एक थैलीनुमा संरचना होती है जहाँ पर शिशु का विकास होता है। गर्भाशय ग्रीवा द्वारा योनि में खुलता है ये, ठीक है, जहां से बच्चा बाहर निकल आता है। ओके, और क्या जानना है इसके बारे में? चलो अब हमने क्या बोला कि मान के चलो कि भाई निषेचन हुआ तो बच्चा बन गया, पर सवाल आता है कि अगर निषेचन नहीं हुआ तब क्या होगा। अभी तक हमने यहाँ पे क्या बात करी कि निषेचन हुआ है तो भैया बच्चा बन रहा है, मैंने यहाँ पर यही बताया है कि निषेचन यहाँ हुआ है, बच्चा बना है और ऐसे ऐसे बाहर निकल गया। पर अगर सपोज करो यहाँ पर ये अंडा मिला ही नहीं इसको, ये जो अंडा है, ठीक है, ये मिला ही नहीं यहाँ पर, स्पर्म यहाँ फालतू में आया और घूम घाम के चला गया और बेचारा मर भी गया। ये यहाँ 24 घंटे तक रहता है, 24 से 48 घंटे तक रहता है ये यहाँ पर, ठीक है। क्या होगा फिर? तो भाई यदि अंडकोशिका निषेचन नहीं हो पा रहा है तो ये लगभग एक दिन तक जीवित रहती है, क्योंकि प्रत्येक अंडाशय प्रत्येक माह एक अंड का मोचन करता है, अतः निषेचन अंड की प्राप्ति हेतु गर्भाशय भी प्रति माह तैयार रहता है। इसकी अंतः भित्ति मांसल एवं स्पंजी हो जाती है। ये अंड के निषेचन होने की अवस्था में उसके पोषण के लिए आवश्यक है, परंतु निषेचन ना होने की अवस्था में इस परत की भी आवश्यकता नहीं रहती है। मतलब कि ये परत क्या होती है, टूट जाती है। मैं अभी बताऊंगी आपको। ये परत धीरे धीरे टूटकर योनि मार्ग से रुधिर एवं म्यूकस के रूप में क्या होती है, निष्कासित हो जाती है। इस चक्र में लगभग एक मास का समय लगता है तथा इसे ऋतुस्राव या रजोधर्म भी कहते हैं। इसकी अवधि लगभग 2 से 8 दिनों तक की होती है। यहाँ एक्चुअली में हम बात कर रहे हैं पीरियड्स के बारे में कि अगर एक शुक्राणु और अंडाणु नहीं मिलते हैं तो बेसिकली होगा क्या। तो जो यूट्रस होता है, जो गर्भाशय होती है, मैंने क्या बताया, देखो यहाँ पर क्या बताइए, यहाँ तीन लेयर होती हैं। यहाँ जो लेयर होती है सबसे अंदर वाली, ये क्या होती है? मासल होती है, मसल से बनी हुई होती है। अगर यहाँ पर गर्भ धारण हो जाता है तो ये जो अंदर वाली लेयर है वो क्या होती है? मोटी हो जाती है। ठीक, मोटी हो जाती है क्योंकि इसको यहाँ पे बच्चे को पोषण देना होता है, बच्चे को कैरी करना होता है। ठीक है, लेकिन अगर यहाँ गर्भ धारण नहीं होता है तो ये जो लेयर होती है क्या होती है? टूट जाती है। किसमें? ब्लड में टूट जाती है और यही योनि मार्ग से ये ब्लड जो है बाहर निकल जाता है। ठीक है, ये हर वही अपना 28 से 30 दिन का चक्र होता है सारी प्रोसेस में। ठीक, ये देखो मेंस्ट्रुअल साइकिल के बारे में हम बात कर रहे हैं ना, है ना। ये देखो मेंस्ट्रुअल साइकिल है। अब मैंने क्या बताया कि अगर यहाँ पे कंसीव कर लिया है, यहाँ पे शुक्राणु आ गया है, है ना, और अंडाणु भी है, दोनों का मिलाप यहाँ हो गया है, तो ये यहाँ बच्चा बन के आ जाएगा। लेकिन अगर यहाँ नहीं हुआ है ऐसा, तो यहाँ की जो अंदर की ये वाली लेयर है ना, ये क्या होगी? ये टूट जाती है, टूट जाएगी और यहीं से ये ब्लड के रूप में बाहर आ जाएगी। सिंपल सी चीज है। ये देखो मेंस्ट्रुअल साइकिल है, इसको समझ लो कि मेंस्ट्रुअल साइकिल में क्या हो रहा है, समझना भी जरूरी है, पता होना भी चाहिए। देखो ये मेंस्ट्रुअल साइकिल है इस तरीके से, डे 28, ठीक है, डे 1 क्या हुआ? डे 1 में यहाँ पे पीरियड्स हो गए हैं, देखो, ठीक है। डे 2 में पीरियड्स हो रहे हैं, डे 6 7 8 तक हुआ थोड़ा थोड़ा थोड़ा, डे 10 पहुंचते पहुंचते क्या हुआ? एग बन गया है, ठीक है, एग बन गया है। फिर क्या हो रहा है देखो, कहाँ है ये? अंडाशय में है। ये देखो ये कहाँ है? अंडाशय में है, ठीक है। दिख भी नहीं रहा है, इतना इत्तू सा है कि दिख भी नहीं रहा। ये हमारी ओवरी है यानी अंडाशय, ये फैलोपियन ट्यूब है, यूट्रस है। अब 12वें दिन की से लेकर 14वें दिन तक की बात हो रही है, ओवुलेशन डे होता है, यानी कि जो अंडा निकलता है, निकल निकल के देखो ये कहाँ, देखो बाहर पहुंच गया है, ठीक है। अपने 15वें दिन की बात चल रही है, देखो ये बाहर पहुंच गया है और ये लाइनिंग देखो मोटी होती जा रही है, ये लाइनिंग क्या हो गई है? मोटी हो गई है 18वें दिन तक, ठीक। 19वां दिन आ गया है, 20वां दिन आ गया है, देखो यहाँ पर ये अंडा बेचारा यहाँ तक पहुंच गया है, ठीक है। अब क्या हो रहा है? अंडा पहुंच गया है यहाँ पे, अब क्या हुआ? 28वां दिन आ गया है, इसको कोई स्पर्म नहीं मिला है, यहाँ पर कोई स्पर्म नहीं मिला है, तो वो जो लाइनिंग यहाँ मोटी हुई थी वो क्या हो गई? वो ये पीरियड्स के रूप में बाहर चली गई। समझ में आ गई इतनी बात?
है ना। अब आती है जनन स्वास्थ्य। भाई हमने जब जनन के बारे में इतना पढ़ लिया है तो उसके स्वास्थ्य के बारे में भी हमको पता होना चाहिए, ठीक है। हम अपने क्या है, हम अपने रिप्रोडक्टिव जो क्या है, जो भी पार्ट्स हैं हम उनकी बात कर रहे हैं, उनको साफ सफाई रखने में कोई शर्म वाली बात नहीं है, हमें पता होना चाहिए कि भाई कैसे साफ सुथरे इनको रखना है। तो जनन स्वास्थ्य में जनन अंगों की स्वच्छता व उनके सही प्रकार के कार्य करने की क्षमता को देखा जाता है कि वो सही से काम कर रहे हैं, साफ सुथरे हैं, कोई बीमारियां तो नहीं है, ठीक है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार जनन के सभी पहलुओं सहित संपूर्ण स्वास्थ्य यानी कि शारीरिक, भावनात्मक, व्यवहारात्मक और सामाजिक स्थिति जनन स्वास्थ्य कहलाती है। ये देखो, ये हमारा मेल का है, ये फीमेल का है, दोनों को जो है हमें साफ सुथरा रखना है, बीमारियों से बचाना है ताकि ये अच्छे से काम कर सके। और काम करेंगे अच्छे से तो ऑब्वियस ही बात है, छोटा परिवार सुखी परिवार, जनन तंत्र अच्छे से काम करेगा तो सब कुछ बढ़िया चलेगा, है ना। फिर आ जाती है कि भाई जनसंख्या इतनी बढ़ रही है, कुछ लोग क्या कहते हैं कि भैया हमको बच्चा नहीं चाहिए अभी, सरकार ने कुछ नियम बनाए कि भैया बच्चा रोको, हमें अपनी जनरेशन को रोकना है। कुछ कपल्स ऐसे होते हैं, कुछ पति पत्नी ऐसे होते हैं जिन्हें पता होता है कि हमें किस टाइम पे बच्चा पैदा करना है। तो ये सब क्या है, निरोधक, जो गर्भ निरोधक है ये उन्हीं के लिए काम में आते हैं कि एक आदर्श गर्भ निरोधक प्रयोगकर्ता के हितों की रक्षा करने वाला, आसानी से उपलब्ध, प्रभावी, जिसका कोई अनुषंगी प्रभाव या दुष्प्रभाव नहीं हो, कम से कम वो क्या होता है, एक आदर्श गर्भ निरोधक होता है, ठीक। इसके साथ ही उपयोगकर्ता की कामेच्छा, प्रेरणा और मैथुन में बाधक ना हो, ठीक है, मतलब किसी भी तरीके की रोक टोक ना हो इसकी वजह से। वैसे भी आजकल जो है बहुत से प्रकार के क्या है गर्भ निरोधक चीजें, साधन जो है आपको मार्केट में इजीली अवेलेबल है। जैसे कि सहेली हो गया है, ठीक है, बहुत इजीली मिल जाती है सरकारी हॉस्पिटल्स में। फिर एक कॉन्डोम है, फीमेल कॉन्डोम है, ओरल कॉन्ट्रासेप्शन है, वेजाइनल रिंग है, कैलेंडर मेथड है कि हम कैलेंडर के तरीके करते हैं, आईयूडीज है, सर्जिकल मतलब कि हम क्या करते हैं अंडाशय या फिर जो अपना क्या होता है शुक्रवाहिकाएं होती हैं उनको कटवा देते हैं, है ना। और भी बहुत सारी चीजें जो हम यूज करते हैं, ये सारे के सारे चीजें आदर्श गर्भ निरोधक में आती हैं, ठीक है। फिर हमारे पास एक और चीज आती है भैया, क्या रोध जिसको बोलते हैं, बैरियर बोलते हैं। तो विधियों के अंतर्गत क्या होता है कि इनके माध्यम से क्या करते हैं हम अंडाणु और शुक्राणु को क्या है ना फिजिकली यानी भौतिक रूप से मिलने से रोकते हैं, ठीक है। ये इस प्रकार के जो उपाय हैं पुरुष और स्त्री दोनों के लिए मिलते हैं। जब बैरियर्स की बात कर रहे हैं तो जिनको हम क्या बोलते हैं, निरोध बोलते हैं, यानी कि कॉन्डम्स बोलते हैं, ठीक है। ये पतली रबड़ जैसे लेटेक्स से बनाया जाता है ताकि इसके उपयोग से पुरुष के लिंग या स्त्री की योनि एवं गर्भाशय ग्रीवा को संभोग से ठीक पहले क्या करते हैं, ढक देते हैं। और जो वहां पे जो शुक्राणु निकलते हैं स्त्री के जनन मार्ग में, वहां पे अंदर ना जा सके, ठीक है, और क्या है गर्भधारण से बचा जा सके।
ठीक, फिर कुछ गोलियां आती है, पिल्स आती हैं जो महिलाओं के द्वारा खाई जाती हैं हर महीने, है ना, जिनसे क्या होता है, जिनमें क्या होता है, कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं जो क्या करते हैं, शुक्राणु को कभी कभी कमजोर कर देते हैं, कभी कभी मार देते हैं, ठीक है, उसकी जो धीरे कर देते हैं स्पीड। तो जो प्रतिदिन ली जाने वाली है मालाडी, ठीक है, ये भी सरकारी हॉस्पिटल्स में बहुत फेमस है, 21 दिन तक चलती है। सप्ताह में ले जाने वाली सहेली ये 7 दिन बाद होती है, ठीक है। इसके अलावा भी बहुत सारी गोलियां हैं जो क्या है, युग्मनज को समाप्त कर देती हैं, बहुत सारी हैं। आजकल अनवांटेड 72 भी आ गई है। ये अंडोत्सर्जन और रोपण को सीमित करने के साथ साथ गर्भाशय की ग्रीवा श्लेष्मा गुणवत्ता को बदल देती है, जिससे शुक्राणु प्रवेश पर रोक लग जाती है। ये देखो, ये गोली है, वो आ गई सहेली, ये आ गई मालाडी। फिर अंतः गर्भाशय युक्ति, यानी कि औरतें क्या करती है, अपने जो गर्भाशय होता है वहां पे कुछ ऐसी युक्तियां यूज करती है जिसकी वजह से गर्भधारण ना हो। सुना होगा आप सबने, आईयूडी सुना होगा, है ना, औषधित रहित आईयूडी सुना होगा, तांबा मोचन सुना होगा, हार्मोन मोचक सुना होगा, ठीक है, बहुत सारी सुनी होंगी आपने इस तरीके से जो आईयूडी जो क्या उसे गर्भाशय में लगाई जाती है। फिर चलो अब सब कुछ हो गया है तो भाई उसके बाद यौन संचारित संक्रमण के बारे में जान लेते हैं, यानी कि जिसको हम एसटीडी बोलते हैं, वो घर के पड़ोस में जो एसटीडी मिलती थी उसकी बात नहीं हो रही है भाई, ठीक है। तो यहाँ पर रोग या रोग संचरण जो मैथुन द्वारा संचारित होता है उन्हें सामूहिक तौर पर यौन संचारित संक्रमण यानी कि एसटीआई या रोग रतिज रोग यानी कि वीडी अथवा जनन मार्ग यानी कि आरटीआई संक्रमण बोला जाता है। जो एक नॉर्मल यानी कि जो स्वस्थ पुरुष है या स्वस्थ औरत है उससे उसे किससे, एक संक्रमित जो नर है या संक्रमित मादा से हो जाता है। जैसे कि सुजाक यानी कि गोनेरिया, सिफिलिस, हर्पिस, जननिक परिसर्प, जेनाइटल हर्पिजा, ठीक है, और क्लीमेडियाटा ट्राइकोमोन्स्टा, लैंगिक मस्से और यकृतशोथ बी, और हाल ही में सर्वाधिक चर्चित और घातक क्या है, एड्स। ये यहाँ पे मैं इसलिए बता रही हूँ आपको क्योंकि आप जिस एज में हो यहाँ पर ये सारी चीजें समझनी बहुत ज्यादा जरूरी है। हंसने से मतलब अपार्ट अ जोक, ठीक है, हंसना नहीं है, चीजों को समझना है, इसीलिए यहाँ थोड़ा एक्स्ट्रा समझा रही हूँ, समझ लो, ठीक है। और सबके साथ HIV संक्रमण सबसे ज्यादा खतरनाक है, इसलिए भाई अपने जनन स्वास्थ्य का ध्यान रखना है, ठीक है। इनमें से कुछ यकृत शोथ बी यानी कि हेपेटाइटिस बी की बात हो रही है, और HIV जो है इसके जो संक्रमण है, जैसे कि ये किससे फैलते हैं, संक्रमित व्यक्ति से प्रयोग की जाने वाली सुइयों से भी फैलते हैं, शल्य क्रिया के औजारों तथा दूषित रक्तदान यानी कि जो ब्लड ट्रांसफ्यूजन किया जाता है उससे भी फैलते हैं, गर्भ में मौजूद शिशु को उसकी मां से हो सकता है, ठीक है। हेपेटाइटिस बी जननिक क्या है ये परिसर्प तथा HIV संक्रमण को छोड़कर बाकी सारे रोग पूरी तरह से उपचार योग्य हैं। सोचने वाली बात है कि भाई ऊपर के जो 3 रोग हैं ये जो है क्या है, ये इलाज के लायक नहीं है बिल्कुल भी।
ठीक है, ये सारी की सारी चीजें मैंने इसलिए लिखी हैं ताकि आप लोग जो है इन सबको पढ़ सको। लास्ट में एक चीज आती है कि भाई भ्रूण हत्या, ठीक है, कि भाई मादा के भ्रूण को गर्भाशय में मार देना क्या है, भ्रूण हत्या कहलाता है। वो भी तब जब हमको पता चलता है कि होने वाला बच्चा क्या है, लड़की है। तो भाई देखो, लड़के के साथ साथ लड़की को भी जीने का पूरा पूरा हक है, आप उसका हक छीन नहीं सकते हो। एमनियोटिक फ्लूइड होता है एक औरत के शरीर में, ठीक है, जिससे पता चलता है कि होने वाला बच्चा लड़का है या लड़की है। तो उसके द्वारा जांच कराई जाती है और पता लगाया जाता है कि भाई क्या इस बच्चे को रखना है या नहीं रखना है। आज ही बहुत सारे लोग ये करवाते हैं, जो यकीन मानिए बहुत गलत है। इस एज में आपको इसलिए बताया जा रहा है, इस क्लास में इसलिए बताया जा रहा है ताकि आपको पता हो कि ये गलत है। आप अपने साथ साथ दूसरों को भी क्या है ये नॉलेज साझा कर सकते हैं, बता सकते हैं कि नहीं ये गलत है, हमें ये नहीं करना है। आप अपने परिवार में होने वाली ऐसी चीज़ों को रोक सकते हो, अपने आस पड़ोस की चीज़ों को रोक सकते हो, ठीक है। और इसी के साथ क्या है भाई, ये चैप्टर हमारा पूरा यहाँ पे समाप्त हो जाता है। उम्मीद करती हूँ कि चैप्टर पढ़ने में आपको समझने में बहुत आसानी हुई होगी। मैंने पूरी कोशिश करी है कि आपको कोई भी दिक्कत ना हो इसको समझने में। चलिए ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि आपको समझने में आसानी है और मज़ा आया होगा पढ़ने में। याद रखिए जब भी हम कुछ पढ़ते हैं तो ये सोच के पढ़िए कि चलो कुछ नया सीखते हैं। हाँ चलो फिर ख्याल रखो, अच्छे से रहो और खूब सारी पढ़ाई करो, ठीक है। Bye bye.